इसके साथ हमने रन किया था उसमें कुछ गुरुप्स ऐसे थे जिनका बीमी रन करने के बाद वैल्यू जीरो आ गई थी इंबैलन्स जब एड गिया सबका तो जीरो आ गया कोई ऐसा गुए था आप जीरो पॉइंट सेवन का मतलब है कि अल्मोज जीरो आ गया था ठीक द्रॉइड जीरो गया था जीरो पॉइंट सेवन का भी मतलब यह है कि कुछ राउंडिंग आफ में प्लस माइनस करके लेकिन जीरो पॉइंट सेवन सो गुड नफ तो यानि आथ सोचा यह है कि बजाए के हम एमोगी टीम का कोई explain करें अगर कोई ऐसा participant है जो volunteer करके कल की assignment को ऐसे करना चाहे तो वो जड़ा बेतर हो जाएगा हम कोई कोई volunteer करना चाहे तो कि आज़ें आपको आपकी आपने WhatsApp किया वा था हमें तो उस WhatsApp में आपका बता दे कौन से वाला हम वह स्क्रीन पर डिस्ट्वे कर देते हैं प्रेजंटेशन मनाई हुए है तो वह अगर आप दे दें यूज भी है कि अगर आप कि अगर आप कि झाल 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 सबसे पहले तो हमें जी तो हमें पताए गई थी एक एक्सील शीट में तो वो भी हम लोगों ने हर एक सीडीप पॉइंट पे जो आ रही है वो शोग कर दी फिर थर्ड चीज़ हमें इसमें जो एक्स्प्लेंड की गई थी कि आपके पास कॉंट्रेश्ट किस किस टाइप के आपके आपके पास पांच मुझन देगा वह आपके लेश्टो को लेना पड़ेका ऐपका एजक्ए है उसका लोड़ूटसॉविंग है एक स्किसिसिकस परसेंट का मतब्र लेश्ट को जितना भी लेना चाहेगा उसका सुसीरथज़ सेंट हर हाल में AJK को प्रोवाइट करना पड़ेगा आपका NOVA का भी similar contract मोज़ूद है 33% का less को जितनी भी input लेगा उसका 33% NOVA प्रोवाइट करेगा जबके BPC through competitive supplier के Vidaid के साथ contract कर रहा है Vidaid जो है उसके साथ हमारा fixed quantity का जो है contract हुआ हुआ है कि वो 202 megawatt हर हाल में output देगा next thing हम लोग को जो sheet से मिली के जी हमारे पास Lesco के जो NEPRA defined losses है वो 10% है अच्छे सर अब एक के करके हम इनकी calculation स्टार्ट कर देते हैं transmission loss क्लिक करें करेंड़ी सबसे पहले सर हमारे पास CDB points जो generation से output होते हैं transmission में enter होते हैं उन तीनों के तीनों को हम लोग add कर देते हैं तो 1064 megawatt hour हमारे पास आ जाता है transmission transmission system से निकल के distribution system में enter होते हैं तो जो loss जाहर सी बात है आएगा transmission loss बनेगा उसकी वज़े से CDB points पे values different हो जाती हैं हमारे पास 1053.36 megawatt hour आ जाता है दोनों को minus करेंगे हमारे पास 10.64 का transmission loss record हो रहा है अब जिस देदर recorded transmission loss ठीक हो गया अब हमारे पास total generation को करें सर अब हमारे पास total generation क्या आ रही है जो less को feed in कर रहा है 1053 जो आपके पास ये generation from the transmission system आ रही थी plus the 440 from the NOVA इन दोनों को हम add करते हैं तो हमारे पास 1493.36 की हमारे पास generation total आ जाती है सर काइंड ली distribution अब हम बात करते हैं कि जी हम लोगों के जो दोनों के दोनों outputs हैं जो less को से निकलना एक regulated अपने consumers हैं और एक उनका BPC है अब BPC के जब हम लोग कहेंगे जी उसके adjusted जो BPC की adjusted energy है वो किस तरह करेंगे तो उसका जो हमें formula पताया गया था है कि हमारे पास जो भी ये मेगावाट आर्स वो CDP point पे ले रहा है ठीक है जो energy record हो रही है उसको हम लोगों ने one minus आपके distribution loss है उससे divide कर देना है तो हमारे पास distribution loss 10% था 1 minus point 1 हमारे पास 266.67 का मेगावाट आर का हमारे पास ये हम लोग के ये जी adjusted value आ गई है हमारे पास ठीक है इसके बाद हम लोगों ने क्या किया कि ये जो हमारे पास यहाँ पे total energy थी जो इस point पे हमारे पास इस लेसकों में enter हो रही थी उसमें से इस 266.67 को हम minus करेंगे तो हमारे पास regulated जो consumers हैं उनकी energy आ गई जो आ रही है 1226.69 मेगावाट आर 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 ये आने के बाद हम लोग सर अब आ जाते हैं तीसरी चीज़ के उपर कि अब हमने uplift coefficient मौलूम करने uplift coefficient मौलूम करने के लिए हम लोगों को transmission loss divide करना है sorry सही है transmission loss divide करना है हमने जो हमारी total generation है सही है हाँ सही है तो सर हमारे पास आ गए 0.002712 हमारे पास uplift coefficient हम लोग ने मालूम कर लिया next हम लोग करेंगी energy supplied energy supply की जा रही है जाहर से बात है transmission की तरफ से की जा रही है NOVA की तरफ से जा रही है और इनका क्या pieces बन रहे है towards regulated consumer और हमारे BPC पहले BPC को देख लेते हैं जो energy supply to the BPC है वो हम लोग के पास जो already जो हम लोग ने adjustment निकाल लई थी इस formula के तहट उसको 1 plus जो हमारे पास uplift coefficient आया उसके साथ हमने multiply किया तो 268.56 आ गया similarly, जब हम regulated consumer के पास के ले जाते हैं तो same formula 1226 को multiply करेंगे 1.00712 के साथ हमारे पास 1235 megawatt आजाता है clear? अच्छा, अब हम इसको check करते हैं sir currently check दीजेगा होना यह चाहिए कि अब total generation जो आपके पास आई है वो total उसके बराबर आजाए तो इसका मतलब है कि 1064 जो हमारे पास transmission में जो आ रही है प्लस 440 जो यहां पे है यह हमारे पास यह 1504 है ठीक है sir, यह 1504 के बराबर बनती है यह बराबर हो रही है 1235 प्लस 268 इनको add करें तो हमारे पास 1503.9 के बराबर आ रही है error मेरे पास आ रहा है 0.037 का जो हम लोग ने rounding off की है coefficient का थोड़ा सा फरकार है तो यह check है कि क्या हम लोग जो calculation करें वो okay है या नहीं है तो इस चीज़ में हम लोग okay हो गया sir, next slide अब हम आ जाते हैं imbalances के उपर हमारी imbalances यह हम एक एक करके ले की चलेंगे जितनी हमारे पास generating stations है और inputs आ रहे हैं हमारे पास सबसे पहले हम पांचे के उपर चले जाते हैं पांचे का हमारे पास जो contract था वो generating following था अब वो अगर 100 megawatt और 100 megawatt आप generate करता है तो वो आपको लेना पड़ेगा लेकिन इस time पे वो कितना generate कर रहा है जी 74 तो इसका मतलब है जो उसकी contracted है वो 74 है और actually हम वोई 74 ही लेंगे हम आ जाते हैं जी AJK के उपर अब AJK जो है वो actually जो है वो 730 produce कर रहा है load following है 66% of the total load of the Lesko ठीक हो क्या है अब हमारा total load of the Lesko क्या था 1226 ठीक है जी यहाँ पे हम नहीं निकाला था उसके हम लोग ने uplift coefficient लगा के 0.66 कर दिया तो हमारे पास आजेगा 815 अब इसका imbalances हम चेक करते हैं तो 730 actual energy minus contracted energy हमारे पास minus 85 आया है similarly NOVA का भी इसी तरीके से NOVA भी input हो रहा है तो 1226 multiply by 0.33 क्योंकि 33% है 33% है और uplift लगा के हमारे पास 407 आया actual energy से हम लोग contracted energy को minus करेंगे हमारे पास imbalance आ जाएगा अब ये जो तीन हमारे पास पांचे AJK और NOVA इन तीनों ने contract किया वा था लेसको के साथ तो इसका मतलब है कि जो भी contract इन तीनों के थे वो contract मनें गए आपके लेसको के तो आप इन तीनों को add करेंगे 74 को 815 को और 407 को तो आपके पास 1297 आ गया ठीक है आपके पास यहां पे जो actual energy आपके already आ रही थी वो ये आ रही थी आप minus करेंगे actual से contracted को तो minus 70 आ जाएगा अब आपके देखेंगे जी आपके पास CS यह CS बैठा हुए है BPC जो लाइन लगी हुई है this is actually physical नहीं है सिर्फ contracted value है commercially इसके ताब बार्णिंग है इस वाज़े से यह dotted लगाई गई है अब CS का वो डाइट के साथ यह contract है कि तुमने 202 megawatt देना है actually वो कितना दे रहा है 260 वो डाइट दे रहा है 260 और 202 का contract है तो इसका हम लोग अगर imbalance देखेंगे तो 58 आ जाएगा और CS का BPC के साथ क्या है कि जी load following है जो तुम मांगोगे वो मैं provide करूँगा ठीक है जी तो आपके पास आगया यहाँ पे 266 वो मांग रहा है लेकिन यहाँ पे उसके साथ का contact 202 का है यह कर लिया imbalance करेंगे तो हमारे पास minus 0.7 का imbalance जो है ratio हो रहा है वो भी वह सी वाइस से आ रहा है कि हम लोग ने rounding off में वो किया ठीक है I think so this ends my presentation Thank you Thank you Thank you इसको energy के साथ अपनी capacity का भी contract करना पड़ेगा क्यूंके capacity उसको फर्म चाहिए होगी वो energy supply करने के लिए तो वह ऐसा नहीं कर सकता का सिर्फ अपना energy only contract कर ले उसको उस energy के गेंस्ट उस पे capacity obligation लगेगी उस capacity को उसको procure करना पड़ेगा तो कोई भी BPC, SOLR या competitive supplier जो energy लेगा उसके गेंस्ट एक capacity का हमने formulation दी हुई है जो capacity obligation का अगला chapter है chapter 10 गालेबन उसको उसके accordingly capacity भी procure करनी होगी तो वो ये तो कर सकता है कि किसी एक generator से energy only कर ले और किसी दूसरे generator से capacity only कर ले और अपनी energy और capacity दो contract से मिला के एक total obligation अपनी पूरी कर दे लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता कि सिर्फ वो energy का contract करके market में आ जाए और market में आने के बाद वो कहें कि मैंने सिर्फ energy का contract किया और capacity का किया नहीं हुआ अगर ऐसा वो करेगा तो क्या होगा कि साल के end पे हम देखेंगे कि आपने सिर्फ energy का contract किया था इसके against आपको जो capacity चाहिए थी वो capacity का आपके पास contract नहीं था तो लहाज़ा वो energy आपको serve तो हो गई लेकिन उसके against जो capacity थी उसके imbalance में जाके आपको capacity खरीदनी पड़ेगी जिस तरह आप energy का contract करते हैं और अगर आपने energy के against उससे जएदा energy procure कर ली तो आपका negative imbalance हाया और आपको marginal price पे दे दिया इसी तरह आपने जो capacity आपको procure करनी चाहिए थी अगर आपने वो capacity procure नहीं की तो उसके against जो capacity आपको चाहिए थी उसके difference के साथ आपको BMC में जाना पड़ेगा तो इसमें फिर वो ही same जो BME का concept था कि आपका imbalance of capacity multiplied by आपका जो capacity की price निकलेगी आप उसके multiply करेंगे और end पे आपको एक imbalance मिल जाएगा इसमें फर्क यह है कि energy की price जो है हर घंटे change हो रही हो थी capacity की हमने price fix कर दिया है कि वो capacity की price जो है साल के end पे per megawatt हमने निकाली होगी वो per megawatt जो price है उससे multiply कर देंगे amount of capacity का imbalance आपका है यह सारा concept है लेकिन इसमें दो important चीजें एक तो यह कि हम capacity का imbalance निकालेंगे कैसे और दूसरा कि capacity की cost क्या रखेंगे यह दो चीजें हमें पता हो तो हम capacity का imbalance रण कर लेंगे इसमें जो थोड़ा सा difference है वो यह है कि जिस तरह marginal price भी हर घंटे बदल रही होती है capacity की price भी हर साल बदल सकती है वो बदल इस तरह सकती है कि वही formula है कि let's say जब मुलक में capacity की shortage है या capacity जो है वो बिलकुल पूरी-पूरी है हमारी कि जितनी हमारी demand है उतनी ही हमारी capacity है तो अगर कोई imbalance में जाएगा तो logically उसको capacity imbalance में महिंगी मिलनी चाहिए लेकिन जिस तरह let's say आज पाकिस्तान में बहुत capacity का surplus है और capacity available भी है let's say ऐसा scenario है उसमें अगर वो imbalance में जाएगा तो फिर क्या होगा कि फिर capacity की price इतनी ज्यादा नहीं होगी ये भी basically supply or demand के principle पर चलती है अगर country में capacity विलकुल पूरी-पूरी है तो फिर आपको capacity imbalance में cost बहुत ज्यादा देनी पड़ेगी अगर capacity surplus है तो फिर आपको capacity के imbalance में cost काम देनी पड है यानि आप अगर देखें logically तो ये rationale में कोई मसला नहीं है तो ये ये थोड़ा सा concept पिलकुल preamble देने का इसलिए है ताकि हमने जो आगे formulas लगाये हूं है उसको करते हुए आपके जहन में ये logic हो कि जब capacity बहुत ज्यादा है तो price कम होगी जब capacity कम है तो फिर price बहुत ज्य भी पड़ा chapter तो हम यहां पर इस तरह लेके चलेंगे कि hopefully समझा जाजाएगा introduction है commercial code में उसके बाद procedure बताया हुए है कि आपका BMC run किस तरह होगा फिर आपकी once आपको procedure पता चल गया सबके imbalances निकल आए तो आप एक preliminary receivable और payable amount बताएंगे कुछ generators या कुछ BPCs जिन्हों ने excess capacity procure की हुई है वो market में capacity बेच के जाहरा receivables भी आ सकते हैं तो इसलिए receivables भी होंगे इसमें और payables भी होंगे फिर applicable Texas का बताया हुए और फिर market को intimate कर दिया जाएगा और उसके बाद BMC के दौरान और बाद में क्या actions हमने करने है उसकी detail commercial code में दी हुई है कुछ भीच में च है लेकिन उसकी application आप लोगों की तरफ नहीं होगी तो इसलिए उस उस पार्ट को chapter के हम quickly skip कर जाएंगे अच्छा जी अब basically आपकी capacity के imbalance लगेंगे किस किस पे अगर आप देखें तो एक तो ऐसा होगा कि capacity का imbalance आएगा demand side पे और एक capacity का imbalance generation side पे भी आएगा अगर demand side की बात करें तो demand side पे जो capacity आपको credit हुई credit का मतलब यह है कि ऐसा नहीं है कि आपने जो capacity procure की है जो आपको credit हुई है उस capacity में और जो आपने procure की है उसमें difference है यह बात समझना जरूरी है कि आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपने 100 megawatt procure की एक generator से उस 100 megawatt को आपने procure तो कर लिया लेकिन वो generator अगर actually में उस साल 100 megawatt की capacity दे ही ना सका तो आपको फिर 100 megawatt credit नहीं होगा उसमें दो चीज़े आ जाएंगी शायद आपको guaranteed non guaranteed का concept याद हो for example एक मैं BPC हूँ मैं एक BPC हूँ मैंने 100 megawatt का capacity का contract किया एक generator से उस generator के पास firm capacity certificate भी थे उस generator के firm capacity certificate available भी थे for contract अब मैं जब 100 megawatt का contract करूंगा तो मेरे पास दो options है एक option है कि मैं guaranteed कर लूँ एक है मैं non guaranteed कर लूँ अब जब साल शुरू हूँ साल खतम हुआ तो मुझे पता चला कि मैं market participant as a BPC मैंने जो अपनी capacity procure की थी 100 megawatt मैंने actual जो मेरी capacity जो मेरी peak हिट की वो भी 100 megawatt हिट की थी तो अगर तो मेरी peak 100 megawatt हिट की है तो guaranteed के case में क्या होगा guaranteed के case में मुझे 100 megawatt के against कोई imbalance नहीं आएगा non guaranteed के case में क्या ऐसा ही होना चाहिए मैंने 100 megawatt procure की थी और 100 megawatt ही मैंने अपनी capacity consume की है तो मेरा imbalance zero होना चाहिए 100 megawatt capacity थी लेकिन मेरा imbalance शायद zero ना हो वो किस case में होगा के मेरा generator firm capacity certificate 100 के लेके बैठा था लेकिन वो जो formula हमने लगाया हुआ है उसमें during peak वो सिरफ 90 contribute कर सका तो फिर क्या होगा non guaranteed में यह 10 के capacity imbalance में चला जाएगा लेकिन अगर guaranteed था तो यह नहीं जाएगा generator 10 के imbalance में चला जाएगा तो यह थोड़ा सा एक है यह आपने यह मैं इसलिए पहले बता रहा हूँ कि शायद उधर स्लाइड से उस तरह ना पता चले अच्छा यह एक scenario हो गया दूसरा scenario क्या हो सकता है कि मैंने 100 का था लेकिन मैंने 110 consume कर लिया उस case में चाहे guaranteed हो चाहे non guaranteed हो मेरे generator का वादा था कि मैं आपको 100 megawatt दूँगा तो 10 के imbalance में तो यही जाएगा अगर generator ने guaranteed के case में generator ने बेशक 90 दिया है बेशक 100 दिया है यह सिरफ 10 के imbalance में जाएगा 100 megawatt की हद तक जो imbalance हाएगा वो generator लेगा नॉन guaranteed के case में और non guaranteed के case में इसने 100 megawatt कहा था और procurement की थी लेकिन इसने 110 कर दिया तो non guaranteed के case में फिर क्या होगा अगर generator 100 generate करता है तो फिर कितना imbalance हो गया 10 लेकिन अगर generator 90 generate करता है तो 20 हो गया यह concept का थोड़ा सा difference है guaranteed और non guaranteed में जन्रेटर 110 generate कर देता है तो फिर यह होगा यह अच्छा scenario है नूर साब यह आपने यह शाहिद में miss कर रहा था 110 generator generate कर देता है जन्रेटर ने इसके साथ सिरफ 100 का किया था तो अगर इसने 110 consume किया और generator ने भी 110 ही generate की है guaranteed में यह 10 के imbalance में जाएगा और generator ने इसको तो 100 दे दिया लेकिन उसका प्लस 10 का imbalance आएगा और non guaranteed generator ने 110 कर दिया फिर भी generator 100 इसे देगा क्यूंकि contract होगा था और प्लस 10 में आ गया और यह फिर भी minus 10 में जाएगा यह यह slides पर जाने से पहले हमें यह चीज़ क्लेर कर लेजी अगर किसी को यह बात थोड़ी सी confused कर रही है तो बता दे मैं फिर repeat कर देता हूं जी जी यह जितनी दफ़ा हम करेंगे हम repeat करेंगे क्योंकि यह समझे बगार BMC run नहीं हो सकेगा नजर नहीं आ रहा ज्शिगा ज्शिगा पहले गैरेंटीड का केस बना लेते हैं और फिर नॉन गैरेंटीड का बना लेते हैं गैरेंटीड के केस में यह हम रेख लेते हैं BPC और यह रख लेते हैं generator अब इसकी contracted capacity कितनी थी पहले यह निकाल लेते हैं contracted उसके बाद actual कितनी कीस ने और imbalance कितना आया यह तीन चीज़े देख लेते हैं guaranteed का केस है जनरेटर ने बीपीसी ने 100 का contract किया था और actual उसने 100 ही consume किया guaranteed contract है imbalance किया आया जीरो बीपीसी का दूसरा केस देख लेते है guaranteed contract है इसने contract किया था 100 और इसने actual कितना consume किया 110 imbalance कितना आया माइनस 10 माइनस सर वो ना कल भी यह confusion हुई थी जस तरह आपने बस यह जहन में रखना है कि आपकी जितनी contract value है उससे अगर आपने ज्यादा consume कर लिया तो आपका negative होना चाहिए अगर उससे कम consume किया तो positive होना चाहिए negative का मतलब है कि आपको market से खरीदना पड़ेगा और positive का मतलब है कि आप market में बेच सकते हैं यह guaranteed contract चल रहा है सही है जी जी यह capacity के contract capacity सर यह BPC की बात हो रही है अभी BPC है BPC ने consume capacity उसने contract की थी 100 और उसने consume भी capacity की 100 consumption किस base पे calculate हो रही है वो आपको आगे बताएंगे लेकिन आप समझें कि उसने 100 contract की हुई थी और साल का जब end हुआ तो उसकी capacity requirement किसी formula से निकली भी 100 तो उसका imbalance कोई नहीं यह yearly base पे का रहा है बिलकुल साल के end पे यह contract हो रही है अब उसने contract किया हुआ था 100 का और उसने consume कर ली 110 माइनस हो गया यानि अब वो अगर 90 उसने contract किया हुआ है 100 का और वो consume करता है 90 तो वो कितनी बेचेगा market में plus 10 अब इस guaranteed के case में generator ने जो भी generate किया उससे इसको कोई घर्ज ही नहीं है इसी case में अगर मैं generator पे आ जो जिन्रेटर पे आ जाता हूँ अब जिन्रेटर ने guarantee किया हुआ है कि मैं आपको 100 दूंगा और जिन्रेटर एक्चुल में भी 100 देता है तो जिन्रेटर का imbalance 0 जिन्रेटर ने कांट्रेक किया है 100 लेकिन जिन्रेटर दे पाता है तो जिन्रेटर कितने imbalance में चला गया माइनस टैन अब जिन्रेटर ने 110 जिन्रेटर कांट्रेक्ट होई किया है और एक्चुल में 110 जिन्रेटर का मतलब है कि capacity फैसल साब capacity है शायद मैं वर्डिंग सही सेलेक्ट ना कर रहा हूं लेकिन आप मेरा मतलब समझ जाएगा कि हम capacity की बात कर रहे हैं कि उसने जन्रेटर मतलब उसने capacity इतनी मार्केट में दे दी उसकी एंड पर पता चला कि इसके पास capacity जो थी इसकी capability 110 तक थी तो इसने क्या किया guaranteed में प्लास 10 में आ गया इसमें type of contract में सिरफ एक चीज़ देख रहे हैं कि capacity guaranteed है या non guaranteed है इसमें और कुछ नहीं हम नहीं आप कोई भी contract करें आप fix contract कर लें आप financial supply contract कर लें उसमें आपने अगर guarantee कर दिया तो इसी तरह है generation following में हमने शर्त रखी हुई है कि capacity जो है वो non guaranteed है तो यह generation following तो नहीं हो सकता उसके अलावा कोई भी contract हो सकता बिल्कुल बिल्कुल दे पाए है BPC को देगा BPC काईगा मैंने आपसे guaranteed contract किया था आपने मुझे 100 capacity credit करनी थी तो BPC जब तक 100 पे है ना तब तक generator की responsibility उसे 100 पूरा करने दे लेकिन BPC सिर्फ उस case में imbalance में जा सकता है जब BPC 100 से उपर consume कर ले 100 तक BPC consume करता है तो BPC कभी imbalance में दी जाएगा कि ये भी 90 consume करता है लेकिन generator भी 90 दे पाता है तो फिर भी इसको 100 ही मिलेगी इसको 100 मिलेगी ये ये नहीं कह सकता generator ये आगे बेच देगा ये नहीं कह सकता कि यार मैंने आपको 90 दी लेकिन आपकी निकली भी तो 90 है क्योंकि contract में 100 लिखा हुए तो ये generator को imbalance से उठा के इसको 10 देना पड़ेगा और इसको 100 मिल गया हुए है गैरेंटी हो चुक है अगर इसने नवे कंजूम किया है तो ये market में 10 बेचेगा जी वह नेगेटिव हुआ इसकी कॉनटेशन ये है कि अगर आपका market में receivable बन जाता है तो यॉर imbalance is positive अगर पेबल बन जाता है तो यॉर imbalance is negative इसको इस तरह देखे क्योंकि different cases में different हो जाता है कई दफा actual minus contracted हो जाता है कई दफा contracted minus actual हो जाता है जी कपैस्टी certificate 100 का यह है जी हाँ जी वह उसमें यह हो सकता है कि वह जब critical hours थे जो हमने फॉर्मूला बनाया वह उस critical hours में वह फॉर्स shutdown पर चला गया तो हम उसके firm capacity certificate नहीं काम कर रहें उसको पिनलाइजिशन यह कि उस साल उसको उतनी capacity imbalance से लेके देनी पड़ेगी क्योंकि इसके साथ मिस हैप हो गया पिछला साल पिछला साल उसका उसका वह make and break है लेकिन वह 50 गंटे पता किसी को नहीं कब आएंगे वो उन 1342 गंटों में से कोई भी 50 गंटे हो सकते हैं तो this is not announced तो 1342 गंटे जो है जो आगे हम पढ़ेंगे उसमें से जिस गंटे 50 निकलेंगे अगर उसमें वो available था तो उसकी वो हो सकता है उसका firm capacity certificate 100 megawatt के मिले हो लेकिन वो generate 110 उसको capacity उसकी 110 हो जाए तो हम ये नहीं करेंगे कि उसका firm capacity revise कर देंगे हम ये करेंगे कि हम उसको उस साल capacity में credit ज्यादा कर देंगे कि तुम्हारे पास इस साल 10 ज्यादा थी और फिर अगर let's है वो जिस तरह कल उस्मान साब ने बताया था कि consistently किसी की capacity ज्यादा आ रही है तो फिर M.O. review में जाकि उसकी permanently capacity बढ़ा देगा लेकिन एक साल की basis पे कम या ज्यादा हम नहीं करेंगे हम उस साल उसको imbalance में डालेंगे कम या ज्यादा की बेस पे अच्छा यह हो गया guaranteed guaranteed में किसी को मसला कोई हम अभी भी open है अगर किसी को नहीं confusion clear हुआ तो हम दुबारा इसको करेंगे क्योंकि यही है सारा capacity का यह table पर आ कि आगे फिर slides में यहीं चीज़े हम दरा detail में करेंगे सर जी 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 ऐसे ही है सर्थ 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 काइंड़ी इदर ही जी अ जी सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो सर आप बात करें बैसिकली ए डैक और आट डैक की वह जो रिष्ट डिस्पैच वह अवेलेबल कपैस्टी होती यह ना एड्जस्टेड होती है फोर आपकी तेंप्रेचर की और रिवाइज़्ट होती है कि उससे गलती हो गई यह उसने चार गंटे पहले पहले रिवाइस क जो एक्चुल अवेलेबिलिटी उस घंटे में थी रिविजन होके एक दो टेम्परेचर की जो फाइनल अवेलेबिलिटी उसने घंटे में दिया ना जो 45 मिनट्स पहले डिकलेर करनी होती है हम वो अवेलेबिलिटी लेंगे सिस्टम ऑपरेटर हाँ यह डेटा सिस्टम ऑपरेटर से लेंगे हम थी नहीं नहीं ऐसे ऐसे कर नहीं सकता ना सिस्टम ऑपरेटर जो है वो रैंडमली चेक्स करता है हाँ तो एसो की मर्जी है एसो चाहे तो डिस्पैच कर दे किसी जनरेटर को ना फॉर चेक्ट लेकिन ऐसा टेंगे हैंकि इसो हर तिन कर रहा होगा वो साल में दो थीन दफ़ा किसी जनरेटर को ना कर के देंगे और लगिन फिर ceso के पास अपने validity checks हैं और हम SO के verdict पे जाएंगे अगर वो कहता है SO available है तो है सर यह आज भी यही issue है आज भी कोई plant गलट declare कर सकता availability आज भी उसको capacity की payment उसकी availability पे होती है आज भी SO उसको randomly check करता है नहीं चाहे एक buyer हो चाहे दस buyer हो SO is least concerned with bilateral contract क्या चल रहा है SO ने अपना dispatch run करना है और अपने validity checks लगाना है SO बिल्कुल cut off है कि actual commercial payments क्या और ही है उसको एक merit order मिला हुआ है उसने least cost पे dispatch करना है उसके लिए चाहे single buyer हो चाहे multiple buyer हो आज भी उसको capacity payment करनी है उसको डर होता है कि कोई गलत availability ना declare कर रहा हो आज भी randomly check करता है और कल को भी उसी तरह चेक करेगा लेकिन SO जो final दे देगा आज भी CPPA उसको उसकी availability पे capacity payment कर देता है और कल भी market operator उसकी availability गेंस्ट उसको capacity credit कर देगा तो difference कहाँ आएगा कहीं नहीं आएगा जी जी कि युद्व कि युद्व कि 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 capacity अगर कर रहा है उसने contract की हुई थी ती 100 किसी के साथ जह से लेकिन उसने जनेरेट कारली 110 कपैस्टी यासीत की नहीं है तो सर्टिफेट ऊसको नहीं मिलेंगे लेकिन उसको कपैस्टी 110 कハハ हो यह नहीं करसकता कि काल को कॉंट्राक्ट 110 का कर लेmakласт का इस साल 10 되면 में बताता हूं देखे देखे आपका आपका जो है आपका जो थर्मल प्लांट है जिस साल उसकी फोस्ट आउटेज हो मेंटरेंस प्लांड होती है उस साल लेट से ग्यास फर्वाइन उसकी मेजर इंस्पेक्शन आ गई है तो मेजर ओवरॉल में वो सिर्फ 88% availability देता है लेकिन जब उसकी किसी साल मेंटरेंस नहीं होती वो अबाव 98% भी availability दे सकता है तो आप क्या करेंगे कि आप उसको firm capacity certificate देंगे 92 जो 0.92 हमने रखा है thermal plant जिस साल उसकी मेजर इंस्पेक्शन है और मेजर इंस्पेक्शन फॉल भी उनी दिनों में कर जाती है जब system आपका stress था किसी वज़ा से या उसका force shutdown आ जाते है तो उसकी उस साल capacity credit कम कर दी और उस साल उसको का आप आप जाके imbalance में खरीदें तो यह नहीं करेंगे कि उसके firm capacity certificate revise कर देंगे हम यह कहेंगे कि इस साल आप उतनी available नहीं कर सके तो आप imbalance से खरीदें लेकिन जिस साल उसने ज्यादा produce कर दी अपने firm capacity certificate से उस साल उसे केंगे कि आपको इस साल ज्यादा capacity हमने credit कर दी है लेकिन यह मतलब नहीं है कि हर साल ही आप ज्यादा generate कर सकते हैं इस साल आपको इतना हमने plus imbalance दे दिया आप इतनी बेच ले market में लेकिन आपके firm capacity certificate revise नहीं हो रहे य लेकिन फिर MO का जो review समान साब ने बताया था वो यही है कि कोई generator consistently हमने उसे firm capacity certificate दी हूँ है 100 megawatt के वो consistently 110 पे है तो MO या review डालेगा या वो request करेगा कि मैं तो हर साल ज्यादा generate कर रहा हूँ आपने मुझे firm capacity certificate कम दी हूँ है तो review में उसके firm capacity certificate increase हो जाएगा लेकिन किसी एक सा capacity certificates revise करके नहीं देंगे आपको जिस साल आपने जितना capacity provide की है उस साल उतना imbalance मिल जाएगा लेकिन हर साल अगर आप consistently ज्यादा है या हर साल आप consistently कम है तो फिर आपको revise कर देंगे वो unitary cost of उसको कहते हैं जिस तरह marginal price होती है उस तरह capacity की unitary cost of capacity है वो आगे हम आपको दिखाएंगे energy की नहीं capacity की capacity की हम S.O. जो है एक निकालेगा price और उस पे करेगा ठीक है इस पे शायद और clarity आजए हम थोड़ा सा आगे चले सलमान साब आपका कोई थास है सब्सक्राइब कर दाए कर दो कर दो कर दो आज भी यह मसला है फैसल साब सर यह प्रॉब्लम आज भी है यह प्रॉब्लम कल डिफरेंट कैसे हो जाएगा तो पीपीए को छोड़ दें एस सो को पीपीए का पता ही नहीं है एस सो लीस्ट कोस्ट के मुताबिक दिश्पैश दे रहा है सी पीपीए दे रहा है उसे हर साथ 14 दिन बाद रिवाइज होती है फ्यूल प्राइस पर अब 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 अच्छा अब नॉन गैरेंटीट के केस में क्या होगा नॉन गैरेंटीट के केस में अब बीपीसी है और जेनरेटर है सर यहां तक सारोंने साथ रहना यह बड़ा शायद कंफ्यूजन आती जाए लेकिन अगर हम साथ चलते रहेंगे तो रहेगी अगर ट्रैक लूस कर दिया तो फिर आगे जाके और मसला होगा अब यहां बीपीसी ने कॉंट्राक्ट की थी 100 और एक्चुब Czyक्पी्वि पीक्सी ने कंज्यूम भी किया 100 आप इंबेंस किया उगा अभी हमें imbalance नहीं पता क्योंकि non-guaranteed contract है अभी हमें नहीं पता इसी के against नीचे देख लेते हैं 100 का contract था और generator ने provide भी किती कर दी 100 अब हमें पता है अब imbalance कितना हो गया zero क्योंकि non-guaranteed contract है तो सिरफ इसकी actual पर depend नहीं करता अब generator ने भी actually कितनी की capacity available उस पर depend करता है अगर उसने 100 ही की तो फिर इसका imbalance zero है अभी इसी scenario पर रहते हैं अगर generator ने इस case में 100 की जगा नवे कर दी अब क्या होगा बी-पी-सी का बी-पी-सी को आप market से लेनी पड़ेगी माइनस 10 अच्छा ऐसा scenario ज्यादा तर किन generators का होगा कौन से generators होंगे जो non guaranteed करेंगे करेंगे क्यों क्योंकि रूनेबल को खुद नहीं पता मैं कितनी क्पैस्टी दे पाऊंगा और वह जाहरा non guaranteed contract करेंगे तो वह थोड़ी price भी काम लेंगे यानि वह सी लॉजिकली जो guaranteed contract करेंगा thermal वाला वह जो है जाहरा उस contract की price भी ज्यादा लेगा और फिर वह guarantee में उसको होगा कि मैं इतनी दे सकता हूं इसलिए मैंने यह contract अच्छा यह आ गया यह scenario को आगे और लेके चलते हैं कि अगर यह 110 कर दे scenario वही है इसने contract 100 की थी actual भी 100 आई generator सिर्फ vary कर रहा है generator पहले 100 था उसने 100 देदी generator 100 था उसने 90 देदी 100 था अब 110 देदी अब इधर imbalance क्या आएगा जीरो और इधर imbalance क्या आएगा यह तीन scenario है अच्छा अब अगला आ गया 100 contract किया था और actual 110 कर लिया अब वही तीन scenario फिर से generator के run करते हैं 100 ही था लेकिन अब generator ने generate कर दिया 100 तो बीपीसी का imbalance क्या हुआ माइनस 10 अब generator ने 90 generate कर दिया अब बीपीसी का imbalance क्या हो जाएगा माइनस 20 अच्छा अब generator ने 110 generate कर दिया अब बीपीसी का क्या बीपीसी का माइनस 10 ही होगा और generator का plus 10 हो जाएगा यानि मैंने देखा यह के non guaranteed contract में generator negative imbalance में नहीं जा सकता generator 100 generate करेगा अपनी contractor से ज्यादा generate करेगा तो उसे plus का imbalance तो मिल जाएगा लेकिन अगर वो कम generate करेगा तो उसको negative नहीं पड़ेगा नुकसान कोई नहीं है यह clear है सर नौन guaranteed contract है इसका मतलब यह है कि generator निकाय के मेरी firm capacity certificate 100 के हैं तो मैं तुम्हें 100 megawatt के firm capacity certificate दे तो रहा हूं लेकिन नौन guaranteed है इसका मतलब यह है कि अगर actual जब capacity का period run हुआ उसके बाद अगर मेरी capacity 100 ना निकली 100 से कम हुई तो मैं कोई imbalance नहीं लूँगा जो over and above चाहिए तुमें वो तो market से लोगे मुझसे रहीं demand करोगे तो generator negative में तो नहीं जा सकता है इसका मतलब है लेकिन अगर generator ने 100 sell किया और असल में साल के end पर पता चलता है कि generator ने 110 generate कर दिया तो वह 100 megawatt तो अपने उसको देदेगा BPC को लेकिन जो उपर वाले 10 हैं वह market में बेच देगा फिर से फिर से कर दे माइनस 20 को फिर से कर देते हैं मिटा देते हैं भीन पीसी का 90 का केस भी कर दे शुरू से कर लेते हैं सब शुरू से कर लेते हैं ठीक है इसको ना उसकी तरह कर नहीं सकते हैं इस टेबल को क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि इसमें आपको दोनों देखने हैं खाली आपको बीपीसी नहीं देखना नॉन गैरेंटीट है तो जेनरेटर भी देखना है बीपीसी जेनरेटर कर दे ऐसे कह रहे हैं जेनरेटर ठीक है इसमें प्रॉब्लम यह जाएगा क्योंकि यही करने के बाद हमें स्लाइड्स पर ज्यादा ध्यान देने की जूरत नहीं है यहीं कॉंट्रैक्ट समझ लेंगे हम नॉन गैरेंटीड है इधर है बीपीसी इधर जेनरेटर बनाते हैं प्रीपीसी ने कॉंट्राक्ट किया आपका ने यहीं तो अब इसका इंबैलेंस क्या आएगा कितना कितना आएगा कोई बता सकते हैं अभी नहीं बता सकते कि क्या इंबैलेंस आएगा हमें जनेरेटर पर जाना पड़ेगा जनेरेटर ने अगर यह सो का था तो जनेरेटर का कॉंटरैक्ट अधरी सोग्स आरा बीपीची के साथ सोगा इसने कॉंट्रेक्ट लेक्षा एप्डीटर ने लैट से सोगे तो इंबैलेंस कुए हो जाएगा यह मैं एक सिनेरियो बना रहा हूँ ठीक है अभी इसी उस पे डिफरेंट सिनेरियो बनेंगे सर आप समझ समझ नहीं कोज़े करें टेबल हम अच्छा सा ना बना के आपको दे देंगे आपने यहां पर समझ नहीं टेबल में टेबल बनाना आजाएगा टेबल प्यारा करते हैं अच्छा अब एक्च्छल सौ की जगा जनेरेटर ने आप बता दें क्या जनेरेट या लेट से नवे जनेरेट किया एक कम कर देते हैं एक ही बाद अवेलेबल किया सर्क कपैस्टी कपैस्टी अवेलेबल फैजल साफ दौरी डिक लेयर किया जनेरेटर की कपैस्टी निकली नवे साल के एंड बे अब क्या इंबैलन्स कि दा क्या होगा इसका माइनस टैन अब एक्शूल 110 कर दिया अब इदर इंबैलन्स क्या होगा जीरो जीरो क्यूं हाँ उदर आते हैं अभी उदर आते हैं जीरो होगा क्यूं उसका कॉंट्रेक्ट अप्टू हंडर्ड था वो ये नहीं कह सकता के 100 से उपर भी जो जेनरेटर ने अवेलेबल किया वो आपका है नहीं वो 100 तक ही लेगा ये जीरो आ गया ठीक है यहाँ पे कोई चीज डिफरेंट हुई अब इदर आ जाते हैं इसी सिनेरियो में इधर एक्षल जब इसने 100 जेनरेट किया था इसका इंबैलन्स हो गया जीरो जब इसने नवे जेनरेट किया जीरो जेनरेट किया तब क्या होगा जीरो क्यों क्यूंकि नवे जेनरेट करूगा तो आपको नवे मिलेगा इधर 110 कर दिया तो आप क्या होगा अब कोई कंफ्यूजन है थर अब यहां तक यहां तक लेर हो गया अच्छा अब वो जगा वहीं रहेगी यहां पे मैं एक्शुल चेंज करने लगाँ यहां पे एक्शुल कर दिया मैंने 110 ठीक है कॉंट्रेक्ट 100 ही था बीपीसी ने 100 गिया अब कॉंट्रेक्ट 100 का है बीपीसी ने एक्शुल जो कपैस्टी रेक्वायर्मेंट उसकी निकली 110 निकली अब सिनेरियो वन में इंबैलन्स क्या निकलेगा बीपीसी को माइनस 10 हो गया सिनेरियो 2 में जनेरेटर ने 90 जनेरेट किया बीपीसी को 110 चाहिए था माइनस 20 अब जनेरेटर ने 110 जनेरेट किया बीपीसी को 110 चाहिए था माइनस 10 क्यूंकि कॉंट्रेक्ट 100 तक था 100 से उपर अगर जनेरेटर ने अवेलेबल कर भी दिया उसको कपैस्टी वो क्रेडिट हो गई फिर भी बीपीसी का क्लेम सिर्फ 100 तक था वो उसको बाहर से खरीदना पड़ेगा तो यहां पे माइनस 10 और इदर यही सिनेरियो रण करेगा बीपीसी किसी भी केस में नेगिडिव नहीं क्या अच्छा आप तीसरा सिनेरियो रण कर लें जिसमें बीपीसी नवे कर दें यहां तक क्लेर है सबको सर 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 यह ना होगे और कंफ्यूजन हो जाए आप ठीक कह रहे हैं आपको बेतर समझ आगे अच्छा अब 90 है मैं एक प्यारा सा टेबल बना के इन्चाला जो सब बलके इन से बनवाऊंगा इनकी प्रेजिंटेशन अच्छी है सर आपने टेबल बना दिने हमें उच्छा था अब टेबल अच्छा बेजेंगे हम अच्छा अब बी्पीसी ने एक्च्छल किया 90 ठीक है फिर से तीनो सिनेरियो जहीं जन्रेटर वही खड़ा जब बीपीसी ने एक्छ्छल 90 किया और जन्रेटर ने 100 जन्रीट किया तो फिर क्या होगा बीपीसी प्लस-10 में आ जाएगा क्योंकि कॉंट्रेक्ट था कि जितना आप तू 100 मेगावाट आप अवेलेबल करेंगे वो मुझे क्रेड़िट होगा अच्छा आप जनरेटर ने 90 जनरेट किया जीरो क्योंकि ये सारी कपैस्टी 90 पूरी क्रेड़िट होगे इसको अब जनरेटर ने 110 जनरेट किया अवेलेबल किया प्लास टैन प्लास टैन क्यूंकि अब टू 100 क्रेड़िट हो गया इस बीपी सी को और इस बीपी ने एक्च्छल नवे किया था तो इसको प्लास टैन मिल गया और इसने एक सौ तक कहा था कि मैं BPC आपको क्रेडिट कर दूगा उससे उपर जो है वो मेरा है तो दस इसका आ गया जेनरेटर का इंबैलेंस वहीं रहा BPC का कंजम्शन के लिएस से फ्लक्चुएट करता रहा अब कोई अब कोई सेनेरियो ऐसा जो आप चाते हो मैं रिपीट कर दूँ या पूरा ही रिपीट कर दूँ जी जी हाँ जी नॉन गैरेंटीड का मतलब था हाँ जी अब capacity credit की बात है अब अब मैं term introduce कराता हूँ capacity credit की की basically जो actual की term है उसको आपने credit कह देना है कि उसको 90 चाहिए थी और उसको इस generator की तरफ से credit कितनी हुई नवे हुई दूसरे case में तो imbalance zero और पहले case में credit हुई थी इसको 100 और चाहिए इसको 90 थी तो प्लस 10 का इसके पास imbalance आ गया तीसरे case में although generator ने 110 की available तो 100 credit होना था 100 इसको credit हो गया और इसकी actual जो obligation थी वो 90 की थी तो इसका प्लस 10 बन गया generator ने 100 से उपर credit नहीं करनी बाकी generator ने अपने पास रखनी और market में बेचनी है अब चलते हैं अब आगे चलते है अब आगे आगे अब इसी चीज़ को हम detail में explain करेंगे तो आपने focus अभी भी रख नहीं है अच्छा जी अब क्या हुआ कि BPC के case में हमने का imbalance कब आएगा या demand की case में imbalance कब आएगा जब उसकी capacity जो उसको credit हुई अपने generators की तरफ से और जो उसने grid से capacity ली उन दोनों में जब difference आएगा तो एक imbalance create होगा ठीक है और generator के case में imbalance कब create होगा कि जब उसने जो guaranteed capacity बेची थी और जो उसने actually provide की थी उन दोनों में जो difference होगा वो generator का imbalance होगा ठीक है यह अब अब यह वाली एक slide हमें समझा आगी अच्छा अब यह फिर से इसको दुबारा इसको रियाइडरेट किया हुए कि sellers कौन होंगे generator which has not sold all of its available capacity through registered contracts यानि market में BMC में बेचेंगे कौन लोग ऐसे generator जिनकी available capacity अपनी contracted capacity से ज्यादा है यानि उनके पास कुछ surplus available है generators के पास वो बेचेंगे एक और बंदा बेच सकता है ऐसे market participants जिनोंने capacity contract ज्यादा कर लिया है लेकिन साल के end पे उनकी capacity की requirement उतनी नहीं लिख ली यानि इसमें generators भी sellers हो सकते हैं और demand side भी seller हो सकती है यह दोनों case में यह understand किया यह पढ़ लें एक दफा generators which has not sold all of its available capacity through registered contracts ऐसे generator जिन्होंने अपनी सारी capacity registered contracts से थ्रू नहीं बेची उनके पास surplus है वो sellers है और ऐसे market participants which has excess capacity purchased through registered contracts ऐसे market participants जिन्होंने खरीद ज्यादा ली है लेकिन साल के end पे उनकी requirement उतनी निकली वो भी बेचेंगे यह हो गए sellers buyers भी सी तरह generator भी हो सकते हैं और demand side भी हो सकती है वो कैसे हो सकती है market participant which has sold guaranteed capacity to another participant however the provided capacity is less than the guaranteed capacity कि मैंने guaranteed capacity भेज़ दी 100 megawatt की लेकिन मुझे पदा चला कि जो मुझे capacity credit हुई है साल के end पे वो तो 80 हुई है या 50 हुई है तो फिर मुझे market से खरीद के देनी पड़ेगे कि मैंने guarantee की हुई है लोगों को तो इस case में generators जो है वो buyers बन जाएंगे और market participants which has taken capacity from the grid system in excess of its credit capacity कि मुझे जो market participants to demand side हूँ मैंने जो contract किये हुए थे उसके gains मुझे जो capacity credit हुई वो कम हुई और मैंने grid से जादा ले ली थी तो मेरा deficit आ गया मुझे खरीदना पड़ेगा ठीक है यानि generators और demand supply side, demand side दोनों बेचने में भी आ सकते हैं supply side, demand side दोनों खरीदने में भी आ सकते हैं sellers भी है, buyers भी है ठीक है sir sir last point था कि market में खरीदेंगे कौन generators खरीदेंगे हाँ यह वाला point यह वाला repeat कर दूँ यह वाला है कि market participant which has taken capacity from the grid system in excess of credited capacity एक market participant था BPC उसने किसी के साथ contract किया हुआ था तो उस contract के against उसको capacity credit होगी साल के end पे वो credit का word इसलिए use करें कि उसने contract जो किया वा था वो देखा जाएगा अगर non guaranteed contract था तो जुरूरी नहीं जाए उसने जो contract कियो थी capacity वो ही credit हो जाए अगर non guaranteed contract था तो हो सकता है कि उसके generator ने उतनी generate ना कियो कम कियो तो उसको contract के against credit नहीं होगी उसको जो उसके generator ने actual available की capacity वो credit होगी और वो निकली लेट से उसने contract थो 100 का किया वा था उसने सोचा वा था कि मैं जी 100 का non guaranteed contract करूँगा और मेरा generator मुझे credit भी 100 ही करवा देगा लेकिन end पे बता चला उसका generator available ही नहीं था और उसको credit हुई सिरफ 50 तो अब उसने greatest है 60 लेकिन उसको credit हुई 50 तो उसका deficit आ गया वो deficit जो है फिर उसको market से खरीदना पड़ेगा वो बायर बन जाएगा non guaranteed के case में different हो सकता है guaranteed के case में different हो सकता है as per the contract non guaranteed contract है तो उसमें तो आप देखे ना फिर सारा imbalance का risk किस पे आ गया बायर पे बीपीसी पे तो non guaranteed contract में उसका उसने अपनी demand के लिहाज से capacity तो सही contract कर ली लेकिन की non guaranteed थी उसका generator end बे उसको दोगा दे गया उस काम चला तो क्या होगा कि उसको फिर भी deficit पढ़ जाएगा अभी आगे और इसकी डीटेल और आदिए सर सर जनेरेटर्स ना जनेरेटर सोलर का है सोलर को नहीं पता कि वह एंड पे साल के एंड पे वह critical hours में कितना कर सकता है बाहर वहोगा जिसको बाहर वहोगा जिसने अपनी फोरकास्ट की होगी कि यह सोलर जो है मुझे दे देगा क्यूंकि मेरी भी capacity जो है लेकिन डिमांड को पता होगा कि मेरी capacity obligation यह सोलर कंप्लीट कर देगा और नॉन गरेंटीड नॉर्मली वह लोग करेंगे जो रियूनेबल होंगे विद बीपीसी जो मार्केट से सस्ती प्राइस पे capacity लेना चाह रहे होंगे नहीं वो चाहे छे मीने के लिए चार मीने के लिए चले दो साल का किया है उसने contract भी capacity का दो साल का किया है लेकिन उसकी जो obligation बनेगी ना वो obligation बनेगी जो वो critical hours में उसका load होगा वो पूरा साल ना चले लेकिन जब system stress था तब उसमें अपना full load से लाया 10 megawatt तो हमें 10 megawatt तो available करना पड़ा उसके लिए तो वो चाहे साल नहीं चला लेकिन critical hours में उसको जब system stress पे था उसको 10 megawatt देने के लिए हमें capacity तो लगानी पड़ी तो उसकी capacity obligation तब बनेगी वो आगे आ रहा है कि capacity obligation कैसे निकलेगी लेकिन buyer और seller समझ आगी आप लोगो सर हाँ जी yearly होगा बेलकुल yearly payment एक yearly settlement statement बनेगी जो chapter भी है commercial code का गालेबन 11 या कोई इस तरह वो yearly settlement statement basically BMC की statement होगी वो आगे आ रहा है सरसार आ रहा है आगे आ रहा है अभी buyer और seller समझ लें हम जी एक्स पोस्ट एक्स एंटे नहीं होगी एक्स पोस्ट होगी जी जी वो आगे सर्थ किस तरह आ रहे है इंबैलेंस और उसको risk कैसे mitigate किया reserve margin क्या है एक efficient demand level क्या है वो आगे आ रहा है तो ठीक है जी आपका अफैसल साब था है पिश्ली स्लाइड हाजी थीक है अच्छा capacity capacity जो है एक है contract capacity contract capacity जो है वो मैंने बेची for example मैंने फैसल साब मैं एक generator हूँ और फैसल साब एक BPC है तो जनेरेटर contracted 100 megawatt with the BPC अब जो contract है ना that is the capacity I sold you लेकिन जब साल end हुआ तो एक capacity मुझे credit होगी वो credit capacity जो है actual imbalance में यूज होगी sold capacity नहीं यूज होगी credited capacity यूज होगी for the imbalance तो for example मैंने आपको sell की 100 लेकिन 100 के मैंने पैसे भी ले लिए लेकिन non guaranteed contract था और साल के end पे मेरी capability हो गई 90 megawatt निकली उस capability को मैं 90 megawatt को आपको credit कर दूँआ तो अब आपका जो imbalance है वो 90 megawatt जो credited है और जो आपने actual grid से उस time ली दोनों का difference आएगा sold is different but credited is different provided provided is my as a generator I provided 90 megawatt but that 90 megawatt is not mine that has been credited to you BPC यह फर्क है जो provided है वो generator देगा जो credited है वो आपको भी credit हो सकती है मुझे भी अगर guaranteed contract था तो वो 90 megawatt credit हो गया मुझे 10 megawatt मैंने market से लिया और आपके साथ obligation पूरी कर दी लेकिन अगर जी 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 इसे ही होगा अवेलेबल ज्यादा होगी और यूटलाइस काम हो रही होगी और इसका BMC का net sum कभी भी zero नहीं आता अब इस पर depend करता है हमारी actual price क्या निकलेगी आगे graph आ रहा है अगर access बहुत ज़्यादा available था तो हमारी cost गिर जाएगी लिख आगे आ रहा है इसको अभी करते हैं ठीक है buyer और seller हमारे define हो गए ठीक है जी सब clear है आगे चलते हैं अच्छा जी अब सर असल आ गया हमें buyer seller सब पता चल गया अब हमारे साथ step है मैं इसको तेजी से ले जाता हूँ हमारे साथ step जो है ये run होंगे तो हमारा BMC complete होगा ठीक है अब सबसे पहला step है identification of critical hours कि हमने capacity निकालने के लिए सबसे पहले critical hours define करने है उसके बाद critical hours define करने के बाद हमने देखना है कि उन critical hours में actually हर generator ने capacity provide कितनी की क्योंकि जो capacity उन critical hours में generators ने provide किया है वो ही capacity उस साल के लिए उनको credit होगी firm capacity certificate जो है वो एक अलग चीज़ है उस से आपने इसको confuse नहीं करना यह हर साल जो capacity credit हो रही है किसी participant को वो है हम 50 घंटे critical hours निकालेंगे वो 50 घंटे आगे बतातों कौन से है उन 50 घंटे में हर generator की जो capacity available थी वो capacity उसको credit हो जाएगी अवेलेबल था आपने उसको बंद कर दिया आपने नहीं चलाया लेकिन अवेलेबल था तो आपने उसको add कर देना वो आगे सारे स्टेप में बजाता हूं आपको पता चल गया कि हर generator ने कितनी capacity प्रोवाइड की उसके बाद आप capacity credit करेंगे market participants को यानि मुझे पता चल गया कि मेरे generators का ये portfolio था सबने इतनी generate की कुछ capacity generators को ही credit हो जाएगी जिनोंने कोई market में contract नहीं किये हुए तो वो सारी capacity generator को credit हो गई जिनोंने market में contract किये हुए है तो जिनके साथ contract किया हुए उनको credit हो जाएगी सही है उसके बाद once market participant की credit capacity पता चल गई हमें फिर हमने निकाल लिए कि हर market participant की actual capacity requirement क्या थी कि credit तो फैसल साब को हो गई 90 MW लेकिन इनकी actual requirement 100 थी 500 थी कितनी थी वो निकल आई तो उसके बाद हम हर market participant का capacity balance निकालेंगे capacity balance निकल आया उसके बाद फिर हम आगे price पे जाएंगे वो जब आएगी तब बताएंगे लेकिन यहां तक हम megawatts निकाल लेंगे step five तक step six seven में जो हैं हम पैसे निकालेंगे कितने बनते हैं ढम सकते हम वो याव यह जी जी नहीं मिलेगी अगर लेट से वो 92 डेज अविलेबल रहा और इसकी मिसाल यह है कि लेकिन जब हमारा आया जून जुलाए का महीना जब हमारा सिस्टम स्ट्रेस पे थावर अब उस थर्मल प्लाण ने चलना था उस टाइम वो कह देता है कि मैं अवेलेबल नहीं हूँ तो फिर उसको कोई कपैस्टी की वेइमेंट नहीं होगी क्योंकि सिस्टम के लिए स्ट्र सर्फ पूरे साल की होगी पूरे साल नहीं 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 पूरे साल की होगी वो मैं बताता हूँ आगे कैसे होगी पूरे साल की इसका मतलब है कि उसकी उस साल उसकी कपैस्टी उतनी ही जी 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 यह ऐसी है ऐसी है जी जी उसको जो कॉंट्रैक्ट किया हुए ना उसके गेंस्ट मिल जाएगा लेकिन इम्बैलेंस में उसको जाना पड़ेगा और इम्बैलेंस में अगर उस साल लेट से और जनेरेटर अवेलेबल थे और उसकी तरफ से सिस्टम लोड शेडिंग नहीं हुई वो जनेरेटर अवेलेबल नहीं था लेकिन लोड शेडिंग नहीं हुई मारे पास बहुत ज़्यदा रिजर्व अवेलेबल था तो फिर उसको बड़ी मिनिममम अमाउंट कपैस प्राइस यह है मार्केट से रिलेटेड आप इसको एक्जिस्टिंग कॉंट्रेक्स को जो है ना उन पे इसका कोई इंपक्ट नहीं आएगा यह फ्यूचर के कॉंट्रेक्स ही बात हो रही है वैसे उसमें आप जनरेशन फॉल्विंग करेंगे वो कोई रिस्क नहीं लेगा बिसको जाएगी क्योंकि नॉन गैरेंटीड कॉंट्रेक्स है उसको उसी तरह मिलता रहेगा वैसे आपको बढ़ा रहे हूं कि यह उन कॉंट्रेक्स को जो एसो एलार ने करने हैं यह नॉन गैरेंट कॉंट्रेक्स में कुई जनरेटर के साथ नहाँ जाएं लेकिन अगर जाएंगे तो फिर यह मैंकिन समय में फिर जनरेटर पर हो जाएगा जमेटर के इसलेट जाएंगे जाए जी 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 सेजए झाल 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 कि अज़ो ने में प्रेंट पर अच्च कि है कि इस प्रेंट ब्रेंट बेंट कि अच्च कि अच्च कि अच्च कि वार भांति है यह साइब जहर। इससे पील होगा.... यहाँ पॉचेंगे अगड़े झाल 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 यह है टोटल डिमांड सर्वड अंसर्वड दोनों मिला के जाल अब झाल कखन में आप संधिले के लिए हम समझ आप अजय को भी हम थेंगों की किया थी जिस तर सबसे जबाना सी सिस्टम की जिन 50 गंटे में उन एक 10232 गंटों में से वह 50 वो नहीं करेंगे लेकिन ऐसा होगा नहीं है ऐसा होगा नहीं है लेकिन अगर आ अगर आ जाए तो वो इग्नोर होगा इनी 1342 घंटों में से 50 घंटे लिए ठीक है वैसे होगा नहीं ऐसे जी फिफ्टी है और एक इसमें चोटी सी चीज है कि अगर एक ही दिन में पांच घंटे से ज्यादा अगर आ गए तो उस दिन के हम पचास पांच ही लेंगे च्छटा एग्नोर कर देंगे ताकि यह नौ के एक जनरेटर को बचारे को अनवेलेबल होने की वजह से सारे साल की ना मिले तो एक साल में जी है वहां बचारा तो नहीं सथी ठीक सर जब से मैंने देखा तब से पचास है शायद इनीशियल डिजाइन में हंडर्ड हो किसी जमाने में लेकिन यह इंटरेशनल बेस्ट प्रैक्टिस देखते हुए पचास लिया है जो एप्रूव्ड हो यह जी जी रिविजन होगी इस पर एक टमर्शल कोड में लिखा हुए कि इस पर एक सी सी ओपी बनेगा जो एस सो बनाएगा और एटीन मन्स के अंडर तो उसमें फिर जाहरा चेंज़े आ जाएंगे लेकिन इनीशियली मार्केट के यह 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 बाद में लाइबल टू चेंज है वो कर है अब यह क्रिटिकल आवर्स डिफाइन हो गए यह क्रिटिकल आवर्स है अब हम निकालेंगे के इन क्रिटिकल आवर्स में हर जनरेटर अवेलेबल कितना था अन एवर्स इसके भी दो तरीके है एक डिस्पैचबल प्लांट्स के लिए है और एक नॉन डिस्पैचबल प्लांट्स के लिए है डिस्पैचबल प्लांट्स के लिए जितना वो अवेलेबल था उसकी हम एवर्स ले लेंगे उन पचास dispatch होना था लेकिन एसो ने उसको थोड़ा सा लोड कम करवा दिया असी करवा दिया या सतर कर वा दिया तो वो जो 30 उसको कम कराया एसो ने वो 30 भी एड़ करके जो उसकी dispatch होनी थी उस घंटे वो dispatch उसकी जो है उसकी एवरेज ले लेंगे आप 50 घंटों की तो आपका नॉन डिस्पैचेबल प्लांट्स का दिकर आएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं फ्रिक्वेंसी रेगुलेशन चाहिए हो वोल्टेज की स्टेबिलाइजेशन चाहिए हो इस तरह के मसले हो तो फिर जुआ कर सकते हैं जुकता हैं स्ट्सक्राइब क्या सपीफ है एके रिटी झाल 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 पढ़ भी ले, तुम जावी? तो बेसे के लिए डिस्पैचेबल या थर्मल प्लांट्स जो हैं, उनको उनकी अविलेबिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जो एवरेज उन्हें दिया उन 50 गंटों में, के प्रोवाइड उसकी निकाली जाएगी यह तरीका है ठीक है जी जी थर्मल प्लांट अवेलेबल है आपने डिस्पैच नहीं भी किया उसकी अवेलेबिलिटी पर उसे मिल जाएगा जितने प्लांट जो डिस्पैचेबल है ना चाहे वह हाइड्रो है विद लाज रिजर्व यह थर्मल है जितने वह अवेलेबल थे इन दो स्कृत्विटी क्रिटिकल आवर्स उनकी एवरिज निकालके उसको कपैसिटी कहा जाएगा कि यह कपैसिटी इसने प्रोवाइड किया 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 यही चीज निकली हुए इनरजी लिमिटेड और नौन नरौन लीमिटेड वह dispatchable और non-dispatchable को define किया हुए वो यही किया है कि उसने dispatch उसको fully dispatch की instruction है अगर SO की तरफ से तो जतना उसने dispatch किया लेकिन SO ने उसे curtail कर दिया कहा कि 50 पे करो उसकी forecast यह थी कि मैं 74 पे dispatch हो सकता था लेकिन हमने 50 पे dispatch किया तो उस time उसको जो उसकी capacity मानी जाएगी ना उस घंटे के लिए वो 74 मानी जाएगी यह लिखा हो है यही मैं कहरा हूँ जितना SO ने curtail किया प्लस जितना वो actually dispatch हुआ दोनों को add करके जो average 50 घंटे का निकलेगा वो उसकी capacity provided मानी जाएगी energy limited, non energy limited का यह है कि ऐसा unit जो 96 घंटे के लिए एक declared capacity जो अपनी है उस पे चल सकता है तो वो non energy limited है अगर वो नहीं चल सकता तो वो energy limited है हाँ जी वो dispatchable जो energy limited है वो non-dispatchable consider होगा और जो non energy limited है वो dispatchable consider होगा जी जी हाँ जी सर वो different है वो तो आज जो contracts हुए हुए है ना या जो committed है future में उनके contracts का तो जिसतरा काम चल रहा है वो सारा चलेगा आप लोग सारे risk लेंगे non guaranteed देगा वो तो उस contract का इससे कोई तालुक नहीं होगा करी जाओए है यह झाल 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 प्राइमरी उसके बाद ऑपरेशनल है झाल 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 हम क्रेश्ट झाल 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 तो फिर भी जनेरेटर को होगी ठीक है यह आगे आपको समझ आएगी बस यह आप याद कर लें मुझा पर या डिमांड जी सप्लायर भी हो सकता जिमांड साइड को जाएगा वो डिमांड साइड को हो गया उसके पाद हम कपैस्ती किस तरह निकालेंगे कपैस्ती हम इस तरह निकालेंगे के जो demand side है उसने जो आपका grid से उस time energy extract की एक BPC था या एक supplier था उसने जिस time 50 critical hours थे जो वो energy extract करा था on average 50 गंटे में उसमें हम एक reserve margin एड़ करेंगे कि वो 100 MW अगर extract करा था तो उसकी requirement 100 MW नहीं थी उस time 100 into 1 plus reserve margin कर दिया 10% का reserve margin यह इसलिए रख्या है कि payment discipline आजाए capacity discipline आजाए capacity shortage में भी हम ना जाए लेकिन capacity surplus में भी ना जाए तो basically अगर मैं 100 MW उन critical 50 गंटों में extract कर रहा था तो मेरी capacity requirement कितनी हो गई 110 ठीक है यह understandable है ना demand side की reserve margin रखा हुए 10% यह grid code ने fix किया हुए commercial code ने भी fix किया हुए लेकिन यह भी future में change हो सकता है लेकिन मेरी capacity requirement निकली 10% reserve margin डालने के बाद मैं 100 MW extract कर रहा हूँ तो मेरी requirement है 110 sir प्रिंड प्रेक्षण के बाद के वाद के आरे लिए अगर आपका रहेगा और वो आपका नहीं आता तो फिर आप इंबैलेंस में उसको बेच देंगे किसी और की रिक्वार्मेंट पूरी करने के लिए नहीं यह आपका जो लोड सर्व नहीं कर रहे न वो भी आड़ कर लेंगे और उस पर पर रिजर्व मार्जन दढ़ाएंगे यह आपका जो आप सिस्टम से एक्स्ट्रैक्ट करनी थी लेकिन आपने लोड शेडिंग की वज़ा से एक्स्ट्रैक्ट नहीं की वह आप एड़ कर देंगे उसका रिकॉर्ड आप डाल देंगे और उस पर फिर रिजर्व मार्जन लगा देंगे अच्छा आगे आगे आग इस पर देंगे आगे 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 हर एक पार्टिस्पेंट का का अपना अलइदा से हो देंगे अच्छा यह आपने किया और डिमांड साइड पे थो हर एक की कपैस्टिक यह निकलाई जिनरेशन साइड पे कपैस्क्री रिक्वाइरमेंट क्या निकलेगी जितने उसने कांट्रैक गहरंटी किय हुग है वो उसके बाद simple नहीं ओवर देखें इसलिए credit का है अगर उसने guaranteed contract की है तो capacity सारी उसको credit होगी अगर उसने non guaranteed की है तो capacity सारी इसको हो जाएगी और इस generator की फिर capacity requirement कोई नहीं निकलेगी क्योंकि इसने तो non guaranteed किये थे लेकिन guaranteed किये थे तो इसको credit हुई 90 और इसने किसी से 100 का guaranteed contract किया वताथ इसकी requirement निकली 100 तो यह 10 imbalance में गया लेकिन अगर इसने non guaranteed किया वाद था तो इसकी सारी capacity credit हो गई इसे इसकी credited capacity थी zero और इसकी requirement भी जीरो थी क्योंकि नॉन guaranteed था इसको कोई जूरत ही नहीं थी इसका सारा imbalance तो इधर zero यह आ गया सर capacity imbalance के जितनी capacity किसी भी market participant को credit हुई और जितनी उसकी requirement थी उन दोनों के difference would be megawatt of capacity imbalance यहां पर हम रोकते हैं यह वाली जगा पर हमें imbalance निकालना आगया capacity का अब उसकी price क्या लगेगी वह हम टी के बाद करते हैं सर्थ रैंक्यू थैंक्यू सर्थ यह है सर्थ के आपकी capacity requirement किसी की भी क्या थी पीपीसी की थी के पचास गंटे में उतने जितनी एक्स्रैक्ट की प्लस रिजर्व मार्जर वह हो गई capacity क्रेडिट उसे कितनी हुई जितने का उसने contract किया था जो उसने guaranteed contract किया था तो उसको पूरी 100 credit हो गई उसने non guaranteed किया था तो जितना generator एक्चुली प्रोवाइड कर सका वह क्रेडिट हो गई दोनों का imbalance इस वह था था प्रेड़ी स्टार्ट किया रहा है कि अधि बैट जाएं प्रीशाएं प्रेड़ी स्टार्ट कॉन से वाला कॉन से वाला और यह क्रिटिकल आवर्स थे यह डिसकास हो गया था यह सर यह पचास घंटे का जिकर किया तो था कि जो पचास उसमें हर घंटे जितनी कपैस्टी अवेलेबल रही जेनरेटर की वह एड करेंगे सारी और डिवाइड़ वैफिफ्टी करेंगे तो उसकी उस साल की कि किसी भी जेनरेटर की जो कपैस्टी उसने प्रवाइड गी है वो निकलाएगी कि या जिस दूमा प्टार की जिसरेग विगा जाइड़ पर EMP module 8 होंगे यह हमने यह किया है कि हमने यहां पर बता दिया है कि हमारा जो डिसकास हुआ था कि किसी भी डिमांड की capacity requirement क्या निकलेगी कि जतना उसने grid से किया प्लस उसका reserve margin जो 10% हमने लगाया इससे हमें पता चल गया कि हमारी capacity requirement किसी की क्या थी और capacity credit कितनी हुई हमने यहां पर आखरी जो बात discuss की थी कि वह एक generator है 100 megawatt का उसने अगर contract किया हुए guaranteed 100 megawatt का तो capacity उसको credit हो जाएगी अगर non guaranteed किया हुए तो capacity demand को credit हो जाएगी और demand ने let's say 100 इसको credit हो गई और इसकी actual requirement निकली वह 110 निकली तो इसका imbalance 10 का हो गया लेकिन अगर इसके generator ने 90 generate किया और इसको non guaranteed में generator की तरफ से credit 90 होई और इसकी requirement 110 थी तो 20 का imbalance आ गया लेकिन अगर इसने guaranteed किया हुआ था तो फिर वह 100 megawatt तक इसकी जमेदारी नहीं है वह requirement है फिर इस generator की और जो capacity इसने provide की वह भी इसी generator को credit होगी सही है यहां तक capacity requirement and capacity credit यह दोनों का जो difference है वह आपका capacity imbalance निकलाया पिर generator को credit हो जाएगी जिस generator ने available किया है जिस ने available किया है तो let's say इस generator ने guaranteed contract किया हुआ था non guaranteed contract किया हुआ था 100 का और इसने generate 110 कर दिया तो 100 इस demand को credit हो जाएगी और 10 इसको credit हो जाएगी फिर आगे उसी तरह imbalance आएगा झाल generation following contract और generation following में हमने कह दिया है कि capacity non guaranteed है तो generator पे कोई जिम्हदारी नहीं आएगी capacity provide करने की जिम्हदारी सारी आएगी distribution company पे तो जो generator उसके pool से available करते हैं वो उसी commercial allocation के लिहाज से capacity credit हो जाएगी हर distribution company को उसके बाद let's say Lesco थी Lesco को pool की तरफ से एक certain 5000 megawatt capacity credit होगी और 50 critical hours में हमने देखा कि Lesco ने जो network से extract की जो energy उन 50 गंटों में plus reserve margin तो जो उन 50 गंटों की average बनेगी वो average Lesco की requirement बन जाएगी और जो उसको pool की तरफ से credit होई होगी वो उसकी capacity credited बन जाएगी दोनों का जो difference निकलेगा वो imbalance हो जाएगा सही है यह थोड़ा सा जब आप chapter पढ़ेंगे तो शायद और clear हो जाएगा मेरे खाल से commercial code chapter 10 या 9 तक अभी participants है उस तक पहुचे नहीं इसलिए BME में ज़रा ज्यादा असानी है कि अभी यह थे तो झाल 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 आप सर अगला जो था वो है अब आपको imbalance तो पता चल गया हरेका अब उस imbalance की price क्या charge करनी है तो जो price charge करनी है ना उस price को discover करने के लिए हमारे पास एक graph है जो commercial code में given है उस graph का concept यही है कि अगर capacity market में बहुत ज़्यदा surplus है तो automatically price कम मिलेगी अगर capacity market में short है तो फिर आपको price बहुत ज़्यदा मिलेगी अच्छा अब इस case में एक concept है जिस तरह marginal price का ना एक concept है unitary cost of reference technology unitary cost of reference technology जो है वो एक cost है जो के per megawatt market operator ने अभी determine कर लिया तक्रीबन साड़े दस मिलियन रुपीज पर megawatt हो है उसकी basis ये बिनाई हैं कि अगर आज हमने कोई generator लगाना होता तो वो generator जो लगता वो least cost पे लगता उस least cost बेस पे लेटसे solar select हो रहा है आज तो solar की जो per megawatt cost है वो reference technology की बन जाएगी लेटसे least cost पे select होता है आपका thermal कोई तो जो thermal की per megawatt cost है वो reference cost of per megawatt बन जाएगी जिसको unitary cost हम कह रहे हैं तो ये per year है जो आपका imbalance निकला है ना वो per year निकला है आपका साल में ये price भी per year है तो आपको per megawatt per year जो पढ़ेगी ना वो ये पढ़ेगी हमने आज commercial code में रखी है वो 10.5 million पर year ना कहें मेगवाट कह ले अभी per year ना कहें पर megawatt कर लें पर ये रही है लेकिन हमने यानि 10.5 million एक करोड़ पाच लाग के करीब रखी है commercial code में के बन ये rate है और लेट से किसी का 10 आपका imbalance है है तो क्या हम उसको 10.5 million पर megawatt लगा देंगे नहीं ये unitary cost है उसको actual price क्या charge होनी है वो उस principle पे होनी है जो आगे मैं आपको दिखाने लगाऊ unitary cost है के हमारा अगर let's say हम आज एक generation लगाएंगे तो हम least cost base पे लगाएंगे least cost base पे आज हमें अगला megawatt जो add करना है हमारा निकलता है solar का तो हम unitary cost ले लेंगे के solar की जो एक megawatt लगाने की cost है वो unitary cost होगी लेकिन least cost basis पे हमें पता चलता है के thermal आज feasible है लगाना तो हम thermal की जो per megawatt price बनती है किसी भी thermal RLNG की या कोईले की वो per megawatt price को हम unitary cost समझ लेंगे कोई भी technology जो add करनी है वो least cost बेस पे करनी है और उस least cost की जो per megawatt price है वो unitary cost है लेकिन आज initially हमने साड़े 10 million per megawatt set कर दी है और system operator को कहा है कि इसका एक CCOP बनाओ वो CCOP बना लेगा ये commercial code में लिखा हुआ है लेकिन अभी कुछ chapter 19 के अंदर transitionary provisions दी है उन transitionary provisions में एक provision ये भी है कि साड़े 10 million per megawatt unitary cost रख दी है for the start of the market ये कल को जब CCOP बनेगा change हो जाएगी रुपीज है रुपीज है ठीक है अच्छा अब ये unitary cost है ये charge नहीं हो नहीं ये unitary cost of reference technology है charge क्या होना है वो हमें graph से पता चलेगा उस graph का principle जो है ना वो यही है कि हमारा अगर surplus है market में capacity का तो फिर capacity की price कम मिलेगी अगर market में shortage है तो फिर capacity की price ज्यादा मिलेगी ठीक है ये graph मैं बनाता हूँ ये graph समय लिया तो BMC बस खतम हो गया यहीं पे अच्छा अब ये जो point है इसमें मैं थोड़ा explain कर दूँ x-axis पे हमारे megawatt of capacity है और y-axis पे price है जो point a से b तक है that is mandatory capacity अच्छा ये कैसे निकली है ये इस तरह निकली है कि अब मैं आपको draw कर रहा हूँ आपने परिशान नहीं होना हम फिर कर लेंगा अगर नहीं हुआ point a का जो 0 से start होगा और इसका जो y-axis पे price आएगी वो होगी 2 into unitary cost यानि आज के दिन देखूं तो y-axis पे क्या होना चाहिए 10.5 into 2 21 होना चाहिए बलकर ही किस लिख देता हूँ ठीक है point a start हुआ यहां से और point a जाएगा point b तक point b वो है जो market में imbalance में capacity required है यानि बहुत से market participants ऐसे होंगे जिनका negative imbalance हाया होगा उनको required है तो let's say तीन generator थे तीन market participants थे BPC से तीनों, तीनों को 50-50-50 megawatt imbalance से खरीदना था तो क्या होगा a से b तक जो point है वो खतम का होगा 1.500 पे जितने negative imbalances हैं वो जब मैं add करूँगा तो मेरा point b आ जाएगा point b निकल आया हमें x-axis पे पता चल गया coordinate के 150 है जितने imbalances हैं और y-axis का coordinate हमें पता चल गया वो 21 है ठीक है उसके बाद point c निकालना है sir वो मैंने slide है ना तीनो इसलिए skip कर दी है कि वो MO और SO का है कि निकाल किस तरह रहे हैं आप आप लोगों की understanding के लिए बस साड़े 10 है वो हम आप से PPIB को पता होना चाहिए PPIB के साथ कर लेंगे क्योंकि यहां पे अगर वो चीज डिसकास की ना तो बहुत लंबा हो जागा कि युनिटरी कॉस्ट निकल कैसे रही है युनिटरी कॉस्ट का साधा यह है कि लीस्ट कॉस्ट बेस्ट और लीस्ट कॉस्ट बेस्ट में अपने हार टेक्नालोजी की डिफरेंट है लेकिन हम रेफरेंस टेक्नालोजी की लेंगे और रेफरेंस टेक्नालोजी कॉन सी है जो लीस्ट कॉस्ट पर सेलेक्ट हो रही है वही सब्सक्राइब अभी 10.5 ले रहे हैं इस इस कॉमन फॉर और यह जिसका भी इंबैलन्स हाया ना उस की कैलकुलेशन के लिए ये यूज होगी आज ये है कल को हम देख लें हादी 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 वो बात में फैसल साब अलगा अच्छा अब ना ए से बी तक तो हमने कर्व ड्रॉ कर ली जो सी पॉइंट है अब हमने वह ड्लॉ करना थी सरा पॉइंट है सी पॉइंट किस तरह करना किसी पॉइंट का यक्स हमें दिया हुआ है y-axis है 1 into reference technology तो हमें c point let's say यहां कहीं है हमें उसका y-axis पता है कि वो साड़े 10 million यानि million हटा देते हैं साड़े 10 है x-axis हमें नहीं पता अगर x-axis हमें पता चल जाए point c का तो यह curve पूरी हो जाएगी क्योंकि फिर यह जाहर है हम slope बना सकते हैं और point d का हमें पता है यह point eight पे जहां पे आएगी तो अभी point c पे focus करते हैं point c का हमें y-axis पता है that is one into levelized cost of the reference technology unit cost हमने साड़े 10 लिया 10.5 अब x-axis निकालना है x-axis जो है that is EDL that is efficient demand level efficient demand level जो है उसका formula यह है यह formula क्या है कि मेरे पास इस time कितनी demand efficiently होती यानि कितनी supply मेरे पास होती तो मैं efficiently सारी demand को meet कर जाता इस concept है वो निकलता किस तरह है वो निकलता है जितने negative imbalances हैं बिलफर्स हमने यहां पर निकाले थे 1500 तो 1500 हमारे negative imbalances हो गए into one plus RE which is efficient reserve margin वो कितना है हमारा कोई बिता सकता है 10% आ रहे मैं RE क्या है 35% और नीचे के आ जाएगा मुझामिल कर देते हैं क्या है या कोई अगर कर सके commercial code में दी हुए 184 अब यह जो 184 नमबर है ना यह basically show यह कर रहा है इस formula को हम question नहीं करेंगे किस तरह आया है लेकिन basically यह show कर रहा है कि हमें जो 1.500 का capacity imbalance है उसको remove करने के लिए 184 MW होता तो वह efficient रहता ठीक है this is the efficient demand level हमारे पास अगर इतनी capacity होती 184 तो हम बड़ा ideally कर लेते हैं ठीक है अभी आगे उसका आपको concept समझाएगा कि क्यों यह रिखा है लेकिन point C निकला है हमारे पास निकला है इसमें कोई confusion नहीं हमारा आ गया 184 ठीक है यह आ गया point C वापस आ जाते हैं curve पे curve क्या कह रही है कि point D क्या है point 8 into levelized required तो हमारा क्या आ गया 10.5 का point 8 कितना हुआ point 81 हमारे पास आ गया y-axis और point D का x-axis कैसे निकलेगा मेरे पास यह slope आ गई है इस slope को अगर मैं extrapolate करूँ तो मेरे पास निकल आएगा point 81 का अगर अगर 10.5 अगर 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 सर आएगा point C तक आप पहुंच गया है हाँ जी अगर मात मेरे आएग तक का सर लॉज्य यह झाल झाल पॉइंट बी निकाल लिया पॉइंट्स की डिस्कवरी एपॉइंट की बी पॉइंट की सी एपॉइंट की इसकी डिस्कवरी में कि ये calculate कैसे हुआ है as per the formulas किसी को confusion ना तो बता दे 150 इस तरह आया कि C point की हमें हमने जो Y axis है वो लेना है 1 into levelized cost of reference technology जो हमने define कर दिया साढ़े दास Y axis आ गया X axis के लिए ये formula है EDL आएगा X axis पे और वो है total negative capacity imbalance जो है वो जो के हमने निकाला था 1.5 into 1 plus 0.35 जो के efficient reserve है commercial code में दिया हुए 0.35 और reserve margin जो commercial code में दिया हुए 0.1 इस से हमने निकाल लिया कि 184 हमारा point C का X axis हो गया और point C का Y axis हो गया 10.5 million ठीक है point D point D में हमें Y axis पता है के point 8 into levelized fixed cost है जो 8.4 हो गया और slope को extrapolate करते हुए हमें पता चल गया के X axis पे क्या होगा जो मैंने 200 कह दिया इदर ठीक है अब ये आ गया ये देखा जाए ना टेक्निकली तो हमने सिर्फ negative capacity imbalance इसको किया है ठीक है ये ग्राफ पे नेगेटिव capacity imbalance से चीज़े ड्रॉ हुई है अब क्या होगा ये जो पॉइंट है ये से भी ये इसके बाद आगे स्लोप डीचे हो रही है और फिर स्ट्रेट हो जाती है अब हम ड्रॉ करेंगे पॉजिटिव capacity imbalance तो लेट से पॉजिटिव मार्केट में आया पचास मेगवाट पचास मेगवाट का क्या मतलब हुआ कि मार्केट में जब हमने सारे capacity imbalances add किये थे तो पता हमें चला था कि point B पे हमें मार्केट में 150 की capacity चाहिए तो अवेलेबल कितनी थी 50 तो हम 50 पे इसको cut कराएंगे और जहां पे ये cut करेगी with the negative imbalance वाली curve वो capacity की price निकलाएगी पचास जो है हमें हमारे पास available था ठीक है हमने 50 से एक straight line draw की जहां जाके वो इस curve को cut की उसका जो y-axis था वो हमारी आ गई price for capacity imbalance अच्छा अब ये एक सेकिंड सर्वेस एक सेकिंड में complete अब ये हुआ क्या कि हमें ये पता चला कि market में capacity चाहिए थी 1.500 की लेकिन हमारे पास सिरफ positive के जो imbalance थे 50 थे यानि market में सिरफ 50 imbalance अवेलेबल था positive वाला तो automatically rational ये कहता है कि price ज्यादा होनी चाहिए तो हमने 2 into levelized fixed cost दे दी यानि हमने 21 million पर megawatt दे दी लेकिन यही market में let's say capacity का imbalance था हमारे पास 200 positive वाला तो 200 positive है और चाहिए हमें थी कितनी सिरफ 500 तो यहां से हम straight line draw करेंगे और यह cut की फिर जाके 8.4 पर तो अब जो market में capacity की price मिलेगी वह 8.4 million पर megawatt मिलेगी अगर यह cut करती है between 150 and 200 यह जो point हमने draw किया let's say 180 180 पर cut करती है तो इसको फिर capacity की price मिल जाएगी 1.1 अगर let's say यह यहां पर cut किया तो 10.5 यहां मेगावाट मिल जाएगी per year इदर बी के बाद बी के बाद जो भी point है ना इसका मतलब है कि capacity surplus है और हमने का है कि आइस्ता इस्ता जितनी ज्यादा surplus है उतनी capacity की price गिरती जाएगी till the point D. D point के बाद फिर हमने का कि इससे मजीद नहीं कराएंगे इसके बाद जो हम straight line लगा देंगे अब जितना भी excess है imbalance में जो है आपको capacity की price जो है वो point eight into reference technology के लिए आस से मिलेगी अब सर बिलकुली यानि वो rational अ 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 ऑ दिश अ अ अ अ अ अ अ ए अ अ हमने ये मार्केट में इस टाइम बगार कॉंट्रेक्ट के पढ़ा है अगर मार्केट में फिफ्टी पढ़ा है और चाहिए मार्केट के डेड़ सो तो फिर प्राइस टू इंटू होगी लेकिन अगर मार्केट में चाहिए डेड़ सो और पढ़ा हमारे पास दाइसो है तो फिर इं पड़ेगी और वो अबित साब ने बताया इसलिए क्योंके मार्केट में अगर एकसेस अवेलिबल है तो ये ना हो के लोग जो है वो कपैस्टी ऑब्लिगेशन ही अपनी पूरी ना करें तो उनके अंदर एक डिसिप्लन लाने के लिए ये प्राइस तो मिनिममम चार्ज करेंगे करेंगे अपर और लोर्ड कैप लग गया तो ये सर ये वाला वर्ड मैं जहिन में बिल्कुल सही है अपर और लोर कैप है जी सर ये इंटरनाशनल जो नॉर्मली प्रोसीजर्स चलते हैं ना हमने मिनिममम कैप पॉइंट डिफाइन की और मैक्सिमम को पॉइंट टू डिफाइन किया है ये सवाल आपका ठीक है कि टू पॉइंट वन भी डिफाइन कर सकते थे और पॉइंट एट की जगा पॉइंट फाइफ भी कर सकते थे लेकिन यह डिफाइन ना है अब इसी लिए उस केस में बिलकुल अगर इग्जाक्ट मीट कर रहे हैं तो हमने वन इन टू रेफरेंस टेकनोलोजी दिया है लेकिन उससे आगे गया है तो फिर वन इन टू बनता नहीं है फिर थोड़ा नीचे आगे पॉइंट एट तक आगे यह सर आप बिलकुल ठीक कह रह है कि वो बिलकुल ही discipline ना maintain करें तो उस cap को इस तरह किया गया है थोड़ा सा उपर नीचे कोई और मजीद impact आना नहीं था इसलिए है सर फैजल साब मैं फिर repeat कर देता हूं हमने कहा कि पॉइंट ए जो है न उद्धर से हमारी यह कर्व स्टार्ट होगी और पॉइंट ए इस जीरो ऑन दे एक्स एक्सेस एंड टू एंटू कॉस्ट ऑफ रेफरेंस टेक्नोलजी जो के साड़े दस मिलियन है तो उसको टू से मल्टिप्लाइ गया इक्केस और जीरो से यह पॉइंट स्टार्ट हुआ और यह कर्व स्ट्रेट चलेगी तिल पॉइंट बी पॉइंट बी क्या है वो हमने डिफाइन कर दिया देड़ सो तो देड़ सो हमारा एक्स एक्सेस हो गया और य एक्सेस हमने पहले ही डिफाइन किया था 21 यहां पर आ गया B point के बाद हमने C point निकाला C point पे हमने कहा कि जो Y axis है That is 1 into unitary cost तो हमारे पास Y axis तो आ गया X axis जो हमने कहा वो हमने कहा X axis जो हमने कहा वो हमने ये वाला formula लगाके निकाला X axis पे basically आ रही है EDL और EDL किस तरह निकलेगी कि all the negative imbalances into one plus efficient reserves divided by one plus reserve margin efficient reserve हमें commercial code ने 35% बता दिया reserve margin हमें 10% बता दिया हमने निकाल लिया EDL जो हमारे case में निकला 184 अब point C पे हमें y axis पता था 10.5 है x axis जो के EDL था वो हमने उस formula से निकाल लिया हमारे पास point C आ गया अब हमने point D निकालने है point D का हमें y axis पता है जो के है point 8 into unitary cost जो के 8.4 आ गई x axis कैसे निकाला के slope को आगे continue किया y is equal to mx plus c वाला formula लगाया हमारे पास slope थी y axis था c था हमारे पास x निकलाया ये coordinate निकलाया 200 हमने फर्स कर लिया इसके बाद हमने straight line डाल लिए ये है हमारा price निकालने का एक graph अब price कैसे निकलेगी इस graph के उपर जो हमारे positive imbalances है market के उदर से एक straight line draw होगी और जहां पे वो इस curve पे y axis पे cut करेगी that will be the price तो पहला हमने example लिया कि 50 megawatt market में surplus था 50 megawatt से straight line लगाई ये cut की जाके 21 पे तो हमने का 21 million per megawatt अब imbalance की price है फिर दूसरी example में हमने 200 लिया 200 पे straight line लगाई वो 8.4 पे cut की हमने का market में imbalance की price जो है वो 8.4 megawatt पर जो है 8.4 million per megawatt है उसके बाद तीसरी 180 वाली निकाई थी 180 पे आप slope पे check कर लेंगे कहां कट है उसका y-axis देखेंगे आपको पता चल जाएगी तो यह है जिससे हम price निकाल लेंगे और capacity imbalance निकलेगा कैसे इन megawatt वो हमने सुबह से जो इसमें बेसिकली उसके difference से हम price निकाल रहें अगर difference कम है तो price ज्यादा है difference ज्यादा है तो फिर price कम है यह है सर इसमें जो है मुझमिल अब हम आ जाते हैं यह चलें बी-म-सी खतम हो गया यह तो है कि हमारा X-post run हुआ जब साल end हुआ तब हमने run किया लेकिन क्या हम चाते हैं कि imbalances आएं और कभी market में capacity surplus हो कभी short हो और imbalances में खिले हम नहीं चाते हैं कि जितनी capacity market में available है वो सारी capacity की requirement भी meet हो जाए तो capacity का imbalance हम बहुत ज्यादा चाते नहीं है कि ना प्लस में आने का मतलब है कि एक फजूल की investment हुई हुई है जिसका utilization नहीं हो रही और काम आने का मतलब यह है कि आपकी लोड शेटिंग हो रही होगी कोई लोड अंसर्फ जा रहा होगा तो ideally हम चाते हैं कि दोनों जितना करीब रह सकें उतना करीब रहें तो उसके लिए हमन हम उसकी एक capacity obligation calculate करके देंगे और वो capacity obligation उसको through contract हमें शो करना है कि मैं meet कर सकता हूं तो अगला चैप्टर है वह एक्स एंटे वेरिफिकेशन है यह एक्स पोस्ती बीमसी लेकिन उसके बाद एक्स एंटे भी होगी अचा हाँ यह भी कर सकते हैं तो यह यह कर लेते हैं कि दूसरा चैप्टर शुरू करने से पहले थोड़ी सी break in terms of test हो जाए कि थोड़ा सा आप लोग रिलाक्स हो जाए टेस्ट कर लें कि टेस्ट कर लेते हैं पहले फिर ताकि बार बार लेक्चर सुनना जो है वह वह पैस्ट हो जाए सब जैसे आपने बड़ा इंपॉर्टेंट है और है इसे टाइम पर के आप लोगों को थोड़ा साथ हमारे साथ चल के जो है ना इसको कंप्लीट करके अच्छे तरीके से समझ के क्यूंके पहले कपैस्टी अब्लिगेशन और आप लोगों को थोड़ा की डीटेल बताई जाएगी फिर पूरे फ्रेमवर्क में कपैस्टी अब्लिगेशन कैसे फिट हो रहा है वो डीटेल भी बताई जाएगी तो आप लोगोंने बड़ा पेशेंट ली इसको देख लेना है प्रेजेंटेशन फिर से कमर्शल कोड के अकॉर्डिंग ली चलेग यह सारा कमर्शल कोड बताता है जिसको हम डीटेल में यहाँ पे देखेंगे प्रोसीजरल चैप्टर है कॉनसेट इसमें ज्यादा नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है बेसिकली कपैस्टी अब्लिगेशन लग क्यों रही है कि आपके जो डिमांड साइड है उस डिमांड स हो सके यह किस-किस पर आपलिकेबल है यह सप्लाइ साइड पर कहीं पर ऐपनीगेबल नहीं है यह डिमांड साइड पर प्लिकेबल है कि आपका पैस्टी अब्लिगेशन से अ कर ना होगा है कि किमप्लाइ कैसे करेंगे कि हर साल मार्केट आप से या किसी भी मार्केट पार्टिस्पेंट से डिमांड साइड के एक दिमांड फॉरकास्ट मांगे गा और आप लोगे केस में रेगुलेटर approve भी करेगा उसे लास्ट बेसिकली ये हैं वो entities जिनों ने आपको देनी है demand forecast और demand forecast कितने horizon की देनी है पांच साल की current year and the next four years उस demand forecast में आपकी minimum requirement क्या है minimum require है कि आपको बताना है कि आपकी maximum demand कब होगी, किस month में होगी और क्या होगी उसके बाद आपको peak hours पता हैं, आपको critical hours नहीं पता, लेकिन आपको peak hours पता हैं 1342 hours उन 1342 hours में आपकी expected क्या demand होगी in terms of energy and capacity दोनों और उसके बाद आप वैसे पूरे साल में accumulated कितनी energy लेंगे वो forecast करेंगे, estimated होगे, peak hours तो estimated नहीं होगे, peak hours तो actual आपको पता है न क्या है, उसमें आपकी energy कितनी है वो आप estimate करेंगे coming years की देने हैं सर फोरकास्ट तो करेंगे आप न, demand हागी, हागी, हागी आप डिमांड फॉरकास्ट में देखेंगे कि मेरा इप्रिल का क्या है जून का क्या है जुलाइक क्या है इनर्जी नंबर उसमें आप अकाउंट फॉर करेंगे और आज तक पाकिस्तान में वैसे जो हमारा software यूज हो रहा है उस में क्लाइमेटिक नहीं है लेकिन आपकी डिमांड फॉरकास्ट प्लस माइनस गालिबन अगले चार साल की प्लस माइनस पांच परसंट के अंदर ही फिरती है तो पांच परसंट इस एक्सेप्टेबल इस प्रोसेस को बेतर करने के लिए डिमांड फॉरकास्ट को LUMBS Energy Institute के साथ मिलके कुछ ये भी किया जा रहा है कि कोई बेतर टूल आ सके डिसकोज भी अपने एंड पर देखे है कि कोई बेतर फॉरकास्टिंग टूल आ जाए लेकिन फॉरकास्ट देनी है और उसका टूल वी आर वेरी मच अवेर आप लोगों को भी पत है इन एकुरेट है तो जाहर है वो प्रोसेस विट टाइम जब मिचूर होगा तो आगे चलेगी अच्छा अब इसमें डिमांड फॉरकास्ट में S.O.L.R. ने आपको डिमांड फॉरकास्ट में क्या-क्या चीज़े कंसेडर करके देनी है क्या numbers आने है वो पीछे है और आपने considerations क्या-क्या लेनी है वो आपको पता होना चाहिए कि आपके जितने consumers है उनकी current demand क्या है वो पता हो expected growth in their numbers and demand दोनों आपको पता हो वो आपने देनी है उसके बाद कोई S.A.B.P.C.s जो के कह रहे हैं कि हम switch करना चाहते हैं हम supplier of last resort के पास नहीं उन्होंने आपको notice दिया होगा वो एक साल का notice इसल रखे है कि वो आप फिर अपनी demand forecast में incorporate करें फिर आपके पास कोई S.A.B.P.C.s उनका number के जो के आपके साथ demand end करना चाहते हैं और competitive supplier के पास जाना चाहते हैं वो कोई ऐसे जो वापस आना चाहते हैं उनकी list भी आपने देनी है कुछ ने notice दिया होगा कि मैं supplier, competitor supplier के पास था लेकिन मैं आपके पास वापस आना चाहते हूँ वो भी एक साल पहले बता देगा उसको भी add करना है इसमें उसके बाद आपके कोई loss reduction plans होंगे जिससे जाहर है आपकी शायद number of units जो आप consume कर रहे हैं from the NTDC network वो कम हो जाए तो ऐसे कोई loss reduction plan की वज़ा से जो impact आएगा ये आप लोगों को हमसे बेतर demand forecast को आती होगी तो इसमें आप लोग बहतर input दे सकते हैं कोई आपका ऐसा plan है जिससे अभी कोई कैसको के साब कह रहे थे कि हमारा winters में बहुत ज़्यादा होती है लेकिन summers में बहुत ज़्यादा हमारी consumption होती है लेकिन winters में थोड़ी कम होती है तो कोई ऐसा कि आप peak hours में आपने कोई plan किया है कि हम reduce कर लेंगे अपना load और अपने load को शोड़ा shift करके winters की तरफ ले जाएंगे कोई ऐसा plan जिसकी विज़ा से आपकी peak कम हो रही है तो उसकी भी details आप हमें देंगे और उसके बाद अगर आप कोई solar के रूफटॉप्स पे आगए है let's say distribution generation और लग गई है कोई consumer end पे उन्होंने अपना load कम कर लिया किसी तरह तो उसकी भी कोई details आप को study करके इसमें अगर डाल सकते हैं तो वो भी चाहिए होगी उसके बाद कोई और factor जो के demand forecasting वाले लोगों को हमसे बेतर पता होगा वो factor कोई आपको लगता है जिससे significant effect आएगा आपकी demand forecast पे वो आपने देना है तो basically demand forecast के numbers और उसकी considerations ये हैं for supplier of last resort उसके बाद competitive और BPC दो आपके लिए ये जाहर है आप as a supplier of last resort देख रहे होंगे लेकिन BPC और competitive suppliers के लिए थोड़ी सी conditions कम है उनसे इतनी details नहीं मांगी गई जितनी आप से क्योंके major chunk of overall capacity obligation would fall on SOLR तो कुछ ये उनकी लिखी हुई है ये आप commercial code में देखेंगे तो आप पढ़ लेंगे in interest of time इनको मैं आगे चला जा जा तो not relevant to us जो market में आगे है अच्छा उसके बाद इसी तरह जो traders हैं वो करेंगे market operator क्या करेगा market operator demand को आपकी demand forecast को review करेगा लेकिन एक important चीज ये है कि आपने जो demand forecast हमें दी है वो regulator से approved हो ये commercial code में भी लिखा हुआ है कि regulator approved demand forecast हम लेंगे उसके बाद हम review करेंगे और उस review में देखेंगे जो आपने regulator को demand forecast एप्रूफ करके दी है और पर जो हमें submit कराई है उसमें कोई difference तो नहीं है एक ये चीज देखेंगे तो आप फिर दूसरा लेट से regulator को आपने submit कराई है और हमें कोई revise की है तो उस revision के पीछे क्या rationale था और क्या वो revision acceptable है या नहीं है और अगर in case कोई ऐसी आपने demand forecast दे दी है capacity obligation को आप लोग तो नहीं करेंगे लेकिन कोई competitive supplier कर सकता है इसे अपना कि वो हमें direct जमा करा रहा है उसमें उसने कोई false information दे दी है just to show के मेरी demand इतनी नहीं है या irregularity है उसमें तो फिर हम उस पर कोई investigation open कर सकते हैं और under the commercial code उस पर action कर सकते हैं जी जी लास्ट रिजॉट नैप्रा को देगा बिलकुल अप्रूफ कर दी उसके बाद हम आप हमें जमा करा देंगे हम देखेंगे कि जो आपने नैप्रा को एप्रूफ की है वही हमें जमा कराई है अगर आपने वही जमा कराई है तो it's good अगर आपने कुछ change की है तो हम आपको बताएंगे कि यह change है और फिर आप से rationale पूछेंगे तो फिर अगर वह rationale valid है तो फिर आप वह रेगुलेटर को भी जाके वही चीज़ कराएंगे बट हम रेगुलेटर वाली को चेंज नहीं कर सकते हैं भी वही ले लेंगे बट इस प्रोसेस को फ्यूचर में ऐसे रखेंगे कि रेगुलेटर से एप्रूब होके 31 जैनुरी से पहले पहले हमारे पास आ जाए वह साल होगा इसलिए current year लिख है और next four years लिख है एक है लेकिन पिछले साल में वह केटर फॉर होगा तो आपने किया होगा है कि जी जी यह यह हमने ना पिछले तीन दन में तीन चार दफ़ा हमने डिसकास की है इसको इसमें यहां अचाँ अचाँ सवाल जी जी यह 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 अगर सरफ ी पीपी सि अपनी देमांड फॉरकास अगर वह रेगुलेटट कंज्यूमर है तो फिर कोई ब Bay p간 नहीं देगा और अगर वह मार्करड का बी फीवीशी है तो फिर वो अपनी डिमांड फोरकास देगा लेकिन S.O.L.R. उसको अपनी डिमांड फोरकास में नहीं डालेगा यह वो सिनेरियो है जिसमें उसका यही तीन दफ़ा हम डिसकास कर चुके है कि उसका competitive supplier default कर जाए तो ऐसा सिनेरियो आ सकता है उसके लावा नहीं आ सकता और इसका अंसर यह था कि हमने eligibility criteria इतना stringent बनाया है कि supplier का chance of default कम है अगर in case in a very inconceivable situation supplier default कर जाता है तो उसका impact BPC का 1% भी नहीं होना और आपने reserve margin 10% रखा हुआ है इसके बाद पर एक और सवाल हुआ था कि उसको हम किस price पे देंगे marginal पे देंगे या regulated पे देंगे तो हमने का था कि उसको हम time दे देंगे कुछ तीन महीने का कि उसको तीन महीने तक regulated पे देंगे और अगर तीन महीने से आगे उसने कोई contract नहीं किया तो फिर उसको marginal लगाएंगे यहां तक खोगी आपको क्या रेंफॉर्स्मेंट करनी बढ़ सकती है सर वाइर बिजनस तो सबको दे रहा है वाइर बिजनस को तो पता ही नहीं है वो कमपेटिव सप्लायर है या सप्लायर अफ लास इस उर्ट है वो उसका वाइर नेटवर्क का जिम्हाँ दारी है कि वो री इंफॉर्स्मेंट करके रखे और अगर री इंफॉर्समेंट कमपेटिव सप्लायर के लिए तो आपके लिए भी है और अगर लिए नी आपके लिए नहीं यह वाइर कर कि के जो कि झाल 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 यह पीरियड जो है ना तीन महीने का यह अभी फिक्स नहीं हुआ लेकिन हमारा यानि इन्विजन्ड यह है कि कुछ महीने उसको दे देंगे तो यानि यह नंबर अभी फिक्स हो बिल्कुल सही है वो आपको बेसिकली जब आप मार्केट में एज अज़र मार्केट पार्डिस्पेंट रिजिस्टर है तो आपके पास अपने होराइजन में जिस जिसकी जो डिमांड फोर्कास्ट है वो आ रही होगी तो जब प्रोवाइडर को नजर आ रहा होगा कि यह मेरा बीपीसी बेशाक कंपेटिटिव सप्लायर का है लेकिन इसके लिए मुझे अपना अपना इक्सपैंशन करनी है तो वो आपके SLR की रिस् पॉइर नेट्विटी रिस्पॉस्पउडिटी और उसको MO की वैबसाइट पे यह information मिल रही होगी और उसको यह नहीं रही होगी क्ये इसका यह मेरा बीपीसी disciples का ये इस कंपेटिटिव सप्लायर का कि यह बीपीजिए यह इस इसके इस उप्लायर का तो वह सब की रिक्वाइर्मेंट को देखते हुए एक टीसाब बनाएगा जी इस इस फिन गया प्रशुचट्लिए इस प्रशुच्ट्ट लिए झाल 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 आपने मार्केट ऑपरेटर को देती लेकिन मार्केट ऑपरेटर को आपने और चीज़े भी देनी है दो बलके मार्केट ऑपरेटर दो खुद ले लेगा एक चीज़ आपने देनी है डिमांड फोरकास्ट दूसरे आपके जो एक्जिस्टिंग कॉंट्राक्ट्स हो गये हुए हैं वो आपने देने हैं और तीसरा आपने future के कोई कॉंट्राक्ट्स हैं committed कॉंट्राक्ट्स हैं वो भी देने हैं जिस तरह आज के दिन तो CPPA के पास information available है लेकिन एक ऐसा scenario imagine करें कि सारी information अब SOLR के पास है तो उस scenario में SOLR ना सिरफ demand forecast देगा बलके साथ अपने contracts देदेगा कि ये मेरे contracts हैं उसके against हम क्या करेंग capacity obligation क्या निकलेगी आपकी निकलेगी आप current year की निकालने current year की आपने का कि मेरी जो maximum demand है वो let's say 6000 megawatt है 6000 megawatt मैं network से लूँगा लेकिन उस network पर transmission loss भी कुछ लगेगा transmission loss लगा तो मेरी थोड़ी सी growth up हो गई demand उस growth up demand के उपर वो demand देने के लिए grid code ने मुझे का वैको कुछ reserve margin भी रखना है आपने आप ये नहीं कि उतना ही लगाएं तो reserve margin भी growth up किया तो आपकी निकलाई capacity obligation अब ये जो percentage है ये हम कहते हैं कि current year और अगले दो सालों का आपने 100% लेना ये factor लेकिन year 3 और 4 में आप इसको 80 और 60 भी दिखा सकते हैं उसका ये मतलब है कि आपने अगले साल के लिए अगले 2 साल के लिए 100% capacity obligation दिखानी है कि जितनी मेरी demand बनती है उ इसकी against मेरे पास उतनी capacity available है वो दिखानी है लेकिन तीसरे और 4 साल में आपको ये leverage दे दिया गया है कि हो सकता है कोई ऐसा generator हो जो आपका आज ना हो लेकिन आप 2 साल बाद उसके साथ contract sign कर लें तो फिर आपको तीसरे साल के लिए 80% contracts दिखाने है अपनी demand के और ये भी हो सक अब हो गई है जितना करीब पहुंचते जाएंगे अपने उस year के उतनी आपकी तो तो उस लिहाद से थोड़ा सा कुशन दिया है कि आप ज्यादा demand करके अगले सालों में ज्यादा ना procure कर लें दूसरा हो सकता है आपका generator अभी start ना हुआ हो लेकिन future में वो आने वाला हो आ 80% capacity obligation for year 3 और 60 for year 4 कुछ भी हो सकता है तो उन चीजों को देने के लिए आपने 80-60 अगले सालों के लिए लेकिन अगले 2 साल तक आपने 100% capacity obligation पूरी करनी है अचा होगा क्या आपने जो demand forecast दी उस से हमने find out किया कि आपको 7000 megawatt की capacity चाहिए अब आपने जो हमें अपने contracts की information दी और firm capacity certificate जो आपके पास हैं वो आपने दिखाए कि मेरा इस generator से contract हुआ हुआ है हमने देखा कि आपके पास 7000 के against 6800 available है तो हम आपको कहेंगे कि 200 की capacity obligation का deficit है अब 200 megawatt क्या हो जाएगा आपको procure करना है और वो procurement की input क्या हो गई आपका जो power acquisition plan बनना है उसकी input में आपकी capacity obligation ने आपको बता दिया कि 200 megawatt मुझे procure करना है इस साल के लिए 200 करना है मुझे इस साल के लिए उसकी power acquisition program का input quantum कितना आपने procure करना है वो आपको पता चल गया आपकी इस capacity obligation से अच्छा इसको थोड़ा मजीद explain कर दूँ जो आबिद साब ने बताया उसको reinforce कर दूँ कि बड़ा clear है कि आपको quantum कितना procure करना है आपको किस से पता चला capacity obligation commercial code की existing contract दी है demand forecast दी MO ने आपको एक capacity obligation निकाल के दे दी दूसरा आपको क्या चाहिए क्या procure करना है quantum पता चल गया लेकिन generation mix क्या procure करना है वो आपको मिल गया आईजी से अब वो लगाना कि दर है वो आपको पता चल गया आईजी से यह तीनों चीज़े जब मिलती हैं आपकी तो इसको हम कहते हैं integrated planning यह planning है integrated कि क्या कितना लगाना है क्यांसा लगाना है किदर लगाना है यह तीनों चीज़े जब मिली तो आपकी डिसको और आपका आईएए IAA का क्या रोल है कि हर डिसको ने separate capacity obligation निकाली आईएए ने उसको consolidate किया in coordination with disco को और आईजी सेब देखते हुए टी सेब देखते हुए coordination करके डिसको उसके साथ क्या बनाया एक पैप regulator ने उस पैप को एप्रूफ किया उसके against फिर IAA ने बना दिया एक auction plan auction हुई generation select हो गई अब क्या होगा आगे अब आगे generator आगया उस generator ने क्या किया उस generator ने bilateral agreement कर लिया डिसकोस के साथ और connection agreement कर लिया या NTDC के साथ या wire company जो distribution दे रही है अगर वो distribution लेवल पर लगए यह आपका पूरा cycle है जिसका start इस capacity obligation से होता है अगर यह capacity obligation ना हो तो आपको यह पता चल सकता है मेरा generation mix क्या है आपको यह पता चल सकता है मैंने किदर लगाना है लेकिन आपको यह नहीं पता चल सकता मैंने कितना लगाना है वो आप लोग बताएंगे और यहां से responsibility fix हो रही है कि आज के बाद कोई एक्स वाई जड़ तीन चार बंदे जो भी हम discussion करते रहे उसकी जगा डिसकोस विड़ बी responsible to procure their energy अगर आपकी capacity obligation ठीक है तो ना आप capacity surplus में जाएंगे ना आप capacity shortage में जाएंगे आपकी demand forecast जितनी बेतर है आपको उतना बेतर जो है capacity का quantum मिलेगा ना शौर्ट होगा ना ज्यादा होगा और IA का ये रोल होगा कि जितना quantum चाहिए वो least cost पे आए और उसके बाद आपके bilateral contracts होंगे और सारा sign होगा तो this is the most thing जहां से सारा ये system चल रहा है और यहां की गलती capacity obligation की गलती ही आप पे BMC भी लाएगी और demand forecast की जितनी ज्यादा गलती होगी वही आप पे imbalances भी लाएगी है उतने बेतर आपकी capacity obligation मीट होगी और उतनी ही बेतर आपकी imbalances कम आने का चांस है तो this is the I think the whole commercial code और market starts from here यह सर मुझा मुझा में इसमें फिर मैं आगे competitive supplier का और BPCs का इसी तरह उसमें जाने की हमें जुरुत नहीं है उसके बाद एक्स एंटे verification जो हमने का कि हम verify करेंगे जो मैंने सारा बताया वो इसको numbers में लिख है हमें करने की जुरुत नहीं है यह सारे आप देख लेंगे जो आपकी capacity credit हुई है यह सारा details है जो मैंने आपको verbally उदर बताया है यह सारा उसको in writing लिखा हुए अगर कोई extra चीज़ आ रही है वो यह है कि अगर आपकी non compliance होगी है capacity obligation में में पता चला है demand forecast आपकी यह थी लेकिन उसके against आप वो contracts नहीं दिखा सके तो आप पे जो है मुझमिल आप पे non compliance होगी वो non compliance के market participation agreement में जो आप करेंगे उसमें L1, L2, L3, L4 करके लगाया हुए तो actions जो है उसमें हम penalty डालेंगे और regulator को भी बताएंगे S.O.L.R के case में के आपने serious non compliance किया है इस पे penalize हो तो MO लाइदा करेगा regulator लाइदा करेगा और BMC में लाइदा पढ़ेगा आपको तो this is the close of chapter इसको मजीद करने के ज़र्ण है कर लेते हैं मेरे हाल से लोग जो है उस पर हम डीटेल में कर लेते हैं कि अब कि क्या टाइम हुआ है हम हम तू थार्टी पर रेज्यूम कर लेंगे दो तीस पर झाल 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 आपने तो आपने मेशेज कर भी कर दो आपने मेशेज कर दो तो चैप्टर्स अलग-अलग स्लाइट्स के लगे वे हैं एक चैप्टर 12 है पेमिंट सिस्ट्रम और दूसरा चैप्टर 13 है गरेंटी जैन क्रेडिट कर वेपा क्यूंकि यह सारी चीजें आपस में मिलके एक साइकल की तरह उप्रेट कर रही हैं इसलिए मैंने खुद इनको अकठे कर दिया, श्लाइट हो ही है, लेकिन सिर्फ श्लाइट की तर्तीब इस तरह की है कि पूरा हमारा फ्लो बन जए और आप लोगों वो चीज़ा अंडर्स्टाइंड हो जए तो उससे मैच ना कीजिएगा, कॉंटेंट वो ही है, श्लाइट हो ही है, लेकिन अर्रेंजम मन्थ, 30th को मन्थ एंड हो जगा, फिर से जून की ले लेते हैं, 30th जून आ गई, अगले साथ दिनों के अंदर, 1st to 7th July तक हम PSS इसू कर देंगे, किसी MP को अगर उसके उपर कोई अतराज होगा, कोई उनकी डिस्प्यूट है, तो उसके लिए हमने 5 देस का टाइम रखा है उनकी डिस्प्यूट को एंटर्टेन करने के लिए, 12th June, 12th July आ जागा, 12th July से 25th July के बीच में हमने ये टाइम रखा था कि हम उस डिस्प्यूट को डिसूट को डिसूट करतेंगे, and if everything is going smoothly, कोई इसू नहीं है, तो 25th को हम FSS को इसू करतेंगे, FSS को इसू करने के बाद उस हमने ये debit और credit notes जो के actually in nature invoices ही हैं, लेकिन इनके नाम debit और credit हमें रखे हुए हैं, इसके बाद जो payments execute हो जेंगी, और जिनका हमने advance amount use की थी, उनको recoupment की request चली जाएगी, अब मैं इसको दरा आज detail से देखते हैं, इसमें कल कोईफी questions थे, कि default हो जागा तो क्या होगा, इसक सबसे पहले इन दो चीजों के उपर आ जाते हैं, कि security cover और STF क्या है, आप लोगों ने ये अभी तक की presentation में काफी तफ़ा सोना भी होगा, आज हम इनकी nature पर थोड़ी सी बात करते हैं, जो मैंने कल एक बड़ी layman term आप लोगों से कही थी, कि advance amount हमने लेकर रख दीवी है, उ security cover, इसकी nature cash ही होगी, हम cash amount ही लेंगे, हम bank guarantee या कोई और financial instrument नहीं ले रहे हैं, क्योंकि हमारी markets volatile है, तो हमें cash में ही चाहिए, जैसे जैसे market का confidence increase होता जाएगा, तो coming years के अंदेर, commercial code में भी ये clause लिखी गई है, कि NEPRA को हम हर साल report देंगे, कि market cash कितनी mature हो गई है, risk कितना reduce हो तो फिर probably हम किसी और instrument के जा सकते हैं, but to start off, this will be in cash only, credit cover हम दो चीजों के against लेंगे, कल जैसे काजी साब ने आपको BME explain किया था, आज BMC हो गया, तो हमारे यही दो components हैं, imbalances के, credit cover दोनों के against लिया जाएगा, जो आपका monthly imbalance की amount है, energy की, उसके against credit cover लिया जाएगा, और जो आप का yearly imbalance की amount है, capacity की, उसके gains पी credit cover लिया जाएगा, कितना लिया जाएगा, उस पे हम अभी आगे चलते हैं, सबसे पहले हैं क्योंकि हमारे तीन ही main market participants की categories बनती हैं, एक जैसे आप सारे DISCOS के हैं, K.E. के हमने color category रखी है, and then all other MPs, USAID ने आज से 3-4 साल पहले financial health assessment की थी, तमाम DISCOS की, उसकी बड़ी extensive document है, publicly available भी है, आप online भी उसको देख सकते हैं, उसकी base के उपर कुछ percentages निकाली गई, कि हर DISCOS की कितनी financial health exist करती है, उसकी base के उपर ये, हमने table lake बनाया, ये बड़ी minute से percentages हैं, कि DISCOS का पिछले 3 साल का जो average revenue है, उसकी एक percentage के amount हम as a credit cover ले रहे हैं, तो आप जैसे देख सकते हैं, most of the DISCOS, this is less than 0.01%, जिस DISCOS की जितनी health या उसके, जितनी financial ability थी, उसके according ये percentages निकाली गी हैं, ये non-discussable हैं, क्योंकि ये study के base पे निकाली गई थी, ये percentages के through हैं, वो document जिसकी base पे ये बनाई गई थी, वो publicly available है, Financial Health Assessments by USAID का project था, तो आप वहां से ये देख सकते हैं, ये वो percentages हैं, जब market शुरू होगी, और हमने credit cover की, आप से हम करेंगे कि जमा करा दें, market अपना contract register कराने के लिए, तो आपके पिछले तीन सालों का जो revenue है, उसका average और उस average की ये percentage होगी, जो आप में जमा करा दी हैं, So for example, लगा SOR पे है, तो उसका 0.013% होगा, जी, क्वेस्टन है किसी का, कई के लिए percentage 0.05% की fix है, क्यूंकि इनकी financial health assessment है, उसका नहीं कहते हैं, उसका नहीं कहते हैं, इनके तो public के लिए documents available थे, ये उनके लिए की है, बाकिये जितने market participants हैं, जो भी हमारी market के अंदर आएगा जो revenue आपका requirement है, collection तो जाहरी बात है, revenue से कम होती है, तो ये आप, ये requirement की percentage है, collection पे तो जाहरी बात है कम है, उसका नहीं कर सकता है सेर, उसके लिए मैंने जैसे अर्स किया कि एक document बनावा है, मुझे exact figures तो नहीं पता, ये formula है, ये मतलब हमने खुछ से percentages नहीं define की, जो उस study का end पे conclusion निकला था, उसके अंदर तीन साल का revenue, average भी निकला आई थी, वो public के लिए वेले बहल है, वहीं से ये percentage है, और ये percentages उस document का end का part है, तो वहीं से derive भी नहीं है, अब इसकी working काफी detail है, किसकी क्यों फरेक है, जहरी बात है, हर डिस्को का revenue difference है, उनका collection में फरेक है, उनके risk में difference है, इसलिए percentage है, सबकी same नहीं है. पिछली slide में? जी मैं बहुत मैंना नहीं. जिस दिन commercial हमारी जो market है, उसनो operation उसका start होना है, यह operating date है, जिस दिन में date होगी ना, उससे हम पिछले तीन साल का ले जाएंगे, जिसनों, hopefully, यह first, अभी तो dry run शुरू हो गया, यह next year June में होती है, तो हम पिछले तीन सालों का revenue इसके लिए ले लेगे. जी. जी. अच्छा, देखें, हर बार में ऐसे तो नहीं है, कि किसी आपने अपने रिज्ट के लेगे, जी. यह आपका एक अडवास आगया, जब यह इसकी reimbursement की बारी आएगी, हमने इसको use कर लेगे, तो आप भी तो collection कर रहे होंगे, तो आपके पास भी amount तो बारा आज जीगी, तो यह सिरफ amount है, जिसने खतम होना है, इसको reimburse करना है, तो आपकी भी वहाँ पे collection हो रही होगे, तो को आपका reserve, यह नहीं है कि every month आपका reserve कम होता जा रहा है, आप collection कर रहे हैं, और आप इसको fill करते जा रहे हैं, दूसरा यह amount इतनी जएदा नहीं है, आप इसके percentages देखिए, जिस तरह 0.013% है, तो all other MPs, यह जो हमने इदर लिखा है कि यह आपकी percentages होगी और के की होगी, यह भी पहली दफ़ा के लिए है, जब हम market को start कर रहे हैं, उसके बाद जब आपके legacy contracts जब market के अंदर register होंगे, जब आप कोई new contract की तरफ आएंगे, तो आपके उपर भी यह third clause apply होगी, जो starting में आपके और के के लावा दीगर MPs के लिए, as long आपके legacy contracts आ रहे हैं, और जब आपके new contracts आ रहे हैं, तो यही clause फिर आपके लिए भी apply होगी, इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने यह करना है कि आप हर market participant की next six months का exposure calculate किया जाएगा, obviously यह forecasted based होगा, हमारे पास जब market start होगी तो real data नही कर सकते हैं, यह CPPA के end पर ही होगा, यह market operator ही आपके लिए इसकी calculation कर रहे है, and it's a very complex calculation, यह इतनी easy नहीं है कि आपने exposure calculate करना है, क्योंकि इसके अंदर वो तमाम components आ रहे हैं, जो आपको कल मैंने FSS या PSS का जी साहब ने BME, BMC के अंदर बताये थे, जैसे कि imbalance भी आ रहा है, इ accession BC amount के अंदर होगी, जब हम exposure को calculate करेंगे, इसके लावे ancillary services के against कोई आपकी amount है, वो BC के अंदर आ रही है, इसकी calculation के लिए CCOP प्रिपेर हो रहे है, which is commercial code operating procedure, which is under development, I have seen the document, उसमें काफी complex formulas है, तो उसको हर aspect से cover किया जा रहा है, वो commercial code का part नहीं है, उसका reference commercial code में दियावा है के CCOP is under preparation, और ये calculation, जो है, ये calculation, CPPA ये MOCAL को किस तरह करेगा, इसकी detail उसके अंदर होगी, जब है, इनिशियल का मतलब है कि जब आपने market के अंदर contract register करा लिया, अब पहला महीना खतम हुआ, वो आपका credit cover हमने इस्तमाल कर लिया, security cover, ये overlapping terms है, credit cover, security cover है, same things, कुछ चगह पर ये word है, कुछ जगह पर दूसरा word है, आपने जब उसको पहले month के end पे हमने आपका utilize कर लिया, तो we'll ask you के इसको दोबारा reimburse कर दें, तो ये, ऐसे कहलें के glass है, जिसमें sand है, वो खतम होता है, और month end पे फिर हम आपसे दोबारा उसको fill कर लेंगे, नहीं ये constant नहीं रहेगा, जाहरी बात है, जैसे-जैसे exposure के अंदर फरक आएगा, हमने 100 रुपे लिया है, आपका अगले मीने exposure 500 रुपे आ गया, तो उसके अंदर फिर आगे condition है कि कितने time के बाद इसको हम true up ये true down करेंगे, उसकी तरफ अभी आता है, Sir, इसके लिए Sir, आपकी जो financial statements, order trade है, उसी को हमने use किया था, बिलकुँ Sir, तीन साल का revenue उसका average, अच्छा, अब हमारा जो दूसरा component है, जैसे मैंने कल आपको बताया था कि हमने advance लेकर रखना है, उसके अंदर दो layers है, एक तो security cover होगा, जिसकी calculation मैंने आपको बताईए कि CCOP के अंदर बनीगी और हम वो रखना है, दूसरी चीज है settlement guarantee fund, अब हमें 2 layers की क्या जरूरत पेश आगई, इसकी भी जो form है वो cash ही है और कोई banking instrument हम लेंगे, cash के थ्रू ही होगा, हमारे bank account में deposit होगा, और हम इसको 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 इस्तमाल करेंगे, credit cover को हम इस्तमाल करें या security cover को हम इस्तमाल करें आपकी monthly settlement के लिए, वो एक रूटीन का प्रोसीजर है उसने एवरी मन्थ यूटिलाइज होना है उसने एवरी मन्थ रिम बस उसको करना है रीफिल होगा और वो होगा यह जो सेटल्मेट गिरेंटी फांड है इसको हमने रखावा है उस केस में जहां पे कोई इवेंट आफ डिफॉल्ट के तरफ सेक्यूरटी कवर नहीं है और हम डिसको को कहें या बीरी कई को किसी मार्कट पार्टिसिपंट से कहें आपका कम कम होगी है इसलिए अस estéний को मार्क का जो रिस्क है उसको हम जितना मिनिमम कर सकते हैं कर दिया जाए इसकी ज het है इसको हमने लिंक किया वह है credit cover security cover की amount के साथ जितना आपका security cover MO ने रखना है उसका 1.5% as a settlement guarantee fund आपसे लिया जाएगा sir 1.5 times so अगर 100 रुपया credit cover है तो 1.5 रुपया settlement guarantee fund है जो आपका यहां पर रखा जाएगा yes sir यह दोनों होनी है यह amount पड़ी रहेगी in case जब तक credit cover की amount के अंदर कर नॉर्मालिटी नहीं आती या default नहीं आता इसके reason ही यह है कि देखे हमने हम जिस तरह के हमारे मुल्क के हलात है जितनी volatility है उसकी वज़ए से market को confidence देने के लिए we needed an added layer and this is not something जो पाकस्तान के अंदर है अलबर्टा के market new york के market australian market philippine के markets वहां पर भी दो लेयर्स बेरी कॉमन थिंग क्योंकि इस इनको रखा जाता है कि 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 देखें यह तो पहले दिन से ही है यह प्रोसीजर पर confidence आएगा चीजें चल रही होंगी market operate कर रही होगी कोई default नहीं हो रहा तब भी government अपनी sovereign guarantee को withdraw करेंगे एक दम तो government भी नहीं करेगी के चीजे पूरा system ही बैठ के और आप लोगों को यह amount बहुत जादा लग रही है अगर आप उसको percentage से multiply करेंगे तो इतनी वड़ी amount ही है आप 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 परसंट गया 5% of the revenue this is 0.002% of the revenue so it's a significant, बहुत चोटी insignificant amount है और यह भी नहीं है कि यह आपने collect नहीं करना आपकी collection भी होती जाएगी तो इस amount ने rolling basis पे चलते रहा है सर देखें फिर वह बात है कि हम आपसे 20 या 25% तो नहीं मांग रहे हम तो 0.001% मांग रहे है इतना तो होना ही होना दूसरी चीज यह इसके अंदर जिस तरह आपने का कि recovery नहीं होनी तो हमने इसके अंदर रखा है कि आपसे हमने शुरू में 100 बे ले लिया अब पता लग रहा है कि आपका monthly exposure या imbalance जो है वह इतना हो ही रहा है वह 50 रुपे हो रहा है तो उसको true down करने का हमने यहां पर mechanism रखा है जो आ गया हैगा हम उसको करेंगा यह नहीं कि यह वह हो गया तो यह अजल से अबद तक fix हो गया है ऐसा इसके अंदर नहीं है इसमें ग quantum है वह बहुत छोटा सा है जी यह imbalance की मांट है यह वो तो उनकी आपस में वह इसलिए उसका नहीं bilateral contract है वो तो उनकी आपस में settle करना है उस contract में market operator का कोई part नहीं है clause के अंदर even हम तो उनसे contract भी नहीं मंगेंगे कि हमसे share करें हमने performer बनाया है कि उस contract की कुछ चीजें हमारे performer सब्सक्राइब करते हैं वह confidential है वह आपको यहीं बता रहा हूँ आप लोग ना पूरे contract के quantum को शाहिए देख रहे हैं हम सिरफ imbalance को देख रहे है imbalance की amount छोटी ही होगी इसलिए अगर आपने इसको calculate किया है कि यह 1.5 croda पया बन रहा है तो यह कोई ऐसी हम exorbitant amount नहीं मांग रहे हैं इसके पर आप लोग कितने परिशान हो जाएं कि यह M.O.N. पैसों को लेके बैठेगा हमने इससे settlement ही करनी है जिनको आपने भी पैसे pay करन देखें हमने calculate कर लिया आज के अगले 6 महीने each month आपका imbalance की amount क्या बनेगी वो 100 रपे 110, 120, 130, 140, 150 बन गई तो इसमें maximum amount 150 है हम आपसे 150 रुपीस का credit कवर लेंगे क्योंकि हमने highest risk को कवर करना ने इसके अंदर अगर कोई और question ना kindly cross talk ना करें मेरे से पूछ लें ताकि हम आगेस को लेके चले अचा अब यह security cover और settlement guarantee fund की requirement की stage पर है हमारे दो stages है जब किसी भी MP ने market operator के पास आने एक आपने as a market participant register होने के लिए आने और एक आपने contract registration के लिए आने जब आप as a market participants register होने के लिए आएंगे तो उस stage पर हम किसी market participant से credit cover नहीं ले रहे जिससे credit cover नहीं ले रहे उससे SGF में नहीं ले रहे क्योंकि दोनों चीज़ें आपस में लें सिर्फ इसमें एक exception हो सकती है कि कोई ऐसा generator है जिसका backfeed का contract नहीं हुआ और उसने कल को market से ही backfit के लिए लेना है तो उसका एक formula commercial court के अंदर given है वो 5% उसकी capacity के एक amount है उसका rate भी given है वो amounts थारी लिखी नहीं है उसका सिरफ हम generator से ले ले लेंगे उसके लावा डिसकोज BPC supplier trader किसी से भी हम कोई भी at the time of registration credit cover या STF नहीं लेंगे whereas at the time of contract registration जिस तरह मैंने आपको पीछे बताया कि discourse और के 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 लिए starting में percentage और बाकी MPs के लिए 6 months को हमने calculate करना है और legacy contracts के बाद जब आप लोग new contracts के लिए आएंगे तो उसके लिए भी फिर आपके लिए भी वही clause आजेगी के 6 months का calculate किया जाएगे exposure और उसमें से जो maximum जिस month का बन रहा है वह amount हम आपसे ले लेंगे यह आप deposit करवाएंगे तो contract आपका market में register हो जाएगा और यह फिसकी execution start हो जाएगा payment procedure के पर आजएत यह मैंने already explain कर दिया वा था इसको हम थोड़ा सा आज detail में देख लेते हैं कि यह किस तरह होगा market operator के कुछ bank accounts है उनको देख लेते हैं उसके बाद फिर वापस इदर आते हैं यह हमारे bank accounts है इनसे आप लोगों का कोई ऐसा काम तो नहीं पड़ेगा लेकिन for the sake of understanding कि MO कैसे operate करी होगी इनको थोड़ा सा में explain कर लेते हैं market और इसमें कल किसी का एक question भी था interest related के आप कह रहे थे कि MO ही सारा interest लेके बैठ जी कि तो वह इसमें point clear हो जोगा हमारे seven bank accounts है यह जो first six bank accounts है यह market finance के हैं market के जितनी settlement है वो इनी bank accounts के through होनी है यह जो last account है यह हमारा operation का account है जिससे MO के लोगों की तंखाएं training यह सारी चीज़े होनी है तो interest के जो amount है जो account SDF के उपर या security cover के उपर हम earn करेंगे वो इस account के अंदर नहीं आनी तो इसलिए specific list में लिखा हुआ है कि तंखाएं यहां से जानी है vendor payment से जानी है और यह इसका एक input MO fee तो interest MO के पास नहीं आ रहा वो security cover के अंदर ही रहेगा वो SDF के अंदर ही रहेगा उसी की amount को increase करेगा कि खुदाना खास्ता कभी कोई MP default कर जाता है को ऐसा जाता है तो जो पैसे पड़े में उसके over and above वो एक extra layer भी होगी जैसे market को ही फाइदा है इससे market operator कोई की चीज गेन नहीं कर रहा है हमारे यह six accounts है market से related यह जो पहले दो account है settlement account for monthly settlement which is for PME and settlement account for yearly settlement which is for BMC यह हमारे clearing account है इसका मतलब यह है कि इसके अंदर पैसों ने आना है और चले जाना है इसके अंदर पैसे पार्क नहीं रहेंगे जितने भी पैसे अगर हम security cover और settlement guarantee fund को receive कर रहे हैं तो वह पैसे सबसे पहले इस account के इंदर आएंगे और यहां से वह पैसे next account में parking account बजाएंगे जो हमने security cover के लिए credit cover के लिए यह account रखा वे for monthly settlement अगर BMC की कोई payment है credit cover की वह इस account में park होजेगी और अगर को settlement guarantee की amount है वह इसमें park होजेगी coin trust यह penalties आती हैं तो वह miscellaneous account में चले जाएंगी इस account में पैसे आए और इन चारों में से किसी एक में चले गए यह BMC का account है इसमें BMC से लिए पैसे आए वह इन चारों accounts में respectively चले जाएंगे इसी तरह जब हमने market को settle करना है हमने payment करनी है तो security cover के account से पैसे इस monthly settlement के account में जाएंगे और यहां से respective MP को payment हो जाएगी अगर BMC के payment है तो BMC के credit cover से amount यह monthly yearly settlement के account में आएंगे और यहां से market participants को payment हो जाएगी तो यह accounts की नेचर जी है लेकिन यह accounts MO की हत्त की है इसके साथ आप लोगों का operationally कोई तालुक नहीं होगा but for the sake of understanding कि हम किस तरह काम कर रही होंगे यह आपको यहां पर explain की अब हम वापिस आ जाते हैं payment cycle पर यहां कि उसमें accounts का जिकर था इसलिए मैंने पहले बहुता कि अच्छा हम पहले monthly settlement को discuss कर लेते हैं payment का procedure थोड़ा सा difference है yearly की settlement में monthly में लेकिन concept एक ही है तो हम इसको वहां से start करते हैं जिस तरह आपको मैंने बताया हमने कल देखा payment calendar के मताबिक FSS बन गई आपको पता लग गया कि यह दो market participants को पैसे pay करने और दो से ले के करने हैं तो वह जो ले के करने हैं वह actually उनका security cover हमारे पास पढ़ा वह जिससे हमने उनको payment करने है we don't have to knock the doors of an MP के आप आज हमें इसकी payment दें और फिर हम आगे देंगे यह जो इसका purpose ही security cover का है तो जब हमारे पास complete statement बन गई FSS ready होगी कि इसको पैसे pay करने हैं जिनसे पैसे लेके pay करने हैं उनका credit cover हम credit cover account से निकालेंगे और उसको transfer करेंगे monthly settlement account में which is the clearing account अगर security cover कम पढ़ जाता है यह एक scenario है जब चीज़े आइडियल नहीं चल रही होती है और अकसर होता कि चीज़े आइडियल नहीं चलती है तो फिर हम जो second layer है settlement guarantee fund की उधर से जो deficit amount है सिरफ वो temporarily लेके security cover की amount को पूरा कर देंगे example लेते हैं 100 rupees हमने pay करना था FSS के उपर payment बन गई अच्छा यह जो काम है नहीं हमने totality के अंदर करना है हम यह नहीं करेंगे कि एक MP के 100 अरबे पड़े हैं एक MP के 200 अरबे पड़े हैं जो हमने payment करनी हैं बलकि यहां कर लेते हैं थोड़ा सा इसमें clarity आजएए रख लाते हैं एक A है एक B है इसका security cover 10 rupees पड़ा है इसका STF 15 रुपए पड़ा है जो B है इसका security cover 20 rupees पड़ा है और इसके respectively इसका 35 पड़ा है 20 कर लेते हैं 30 आई है 45 यह पड़ा है A का security cover 10 rupees है B का security cover 20 है तो total 30 rupees का security cover पड़ा है इन्हीं के जो settlement guarantee fund है A का 15 रुपए है और B का 30 rupees है तो total 45 पड़ा है अब इसमें 2-3 scenarios हो सकता है एक तो यह कि ideally जो हमने payments करनी है यह C participant और D participant A को 10 rupees पे करने है एक को 20 rupees पे करने है तो इसके 10 से यह पे हो गया इसके 20 से यह पे हो गया market settle हो What if इसके 20 आगे और इसके 20 आगे अब हमने total 40 rupees पे करने तो हमारे पास यहां पे इसके पैसे तो कम पड़ गया फॉरी तो पर क्या करेंगे तो हम इसके settlement guarantee fund में से 10 रुपे निकालके 20 rupees को settle करते हैं एक और scenario लेते हैं तो हम यहां से 30 rupees से इसकी payment करके इसको cover करतेंगे अब आप यह कहेंगे कि इसके पैसे आपने को इस्तमाल कर लिए तो हमने market design इस तरह की है कि जैसे ही इसकी payment होगी इसके बद दो दिन का time है जिसके अंदर ही supposed to pay यह ने यह पैसे देने हैं तो हम इसको फॉर जहां पर करतेंगे क्योंकि settlement guarantee fund को हम जितना avoid कर सकते हैं settlement के लिए हम उसको नहीं करेंगे routine business की transactions के लिए this is mainly for in the event of default वहां पर जाने के लिए तो security cover को जब हम overall calculate करेंगे और हम overall देखेंगे कि हमारी FSS का total क्या बनता है सारी MPs का तो अगर पूरी हो रही है तो well and good जरूरी नहीं है कि हर MP ने जितना पैसा pay करना अगर उसमें को फरक भी आ रहा तो वह दूसरे MP से temporarily भी borrow करके हो जाएगा और जैसे ही settlement होगी उसके within two days 48 hours उनको पेमिट करनी ही करनी नहीं करेंगे तो उसके पर penalties हैं and trust है और उनको हम market को halt कर दिया जाएगा उनकी further participants जी बिल्कुल इसके इसी के लिए एक ERP का software है finance की team है मनें यही काम करना है इसारी चीज़ें इसमें कोई issue नहीं चीज़ें manually नहीं होनी इसके लिए ERP भी है MMS भी है इसके तुरसारा कुछ होगा जी प्लीस question आपको अचा यह इसमें जो second point यही था कि अगर security cover कम पढ़ जाता है overall में तो हम SDF को कर लेंगे वह मांट चली जाएगी अब हमारी amount पूरी हो गई जो हमने सेटल करनी थी through security cover या with the help of SDF temporarily हमने MPs को payment कर दी और हमने उनको next day debit note issue कर दी है कि अब आपका यह amount खतम हो गई है इसको within next two days आपने हमें reimburse करना है अगर आपको आपके mind में यह question आ सकता है कि दो दिन बड़ा time है उनको तो आपने थोड़े time पर visibility दी है वह पैसे आप जिस तरह आप भी कह रहे थे के recovery cash तो देखे जब FSS issue होगी थी ना और PSS issue होगी थी तो आपको amount की visibility तब भी हो चुकी भी थी कि यही आएगा PSS or FSS के बीच में थोड़ा से difference ही कहीं आना है बहुत ज़्यादा major difference तो rare ही किस event के अंदर आ सकता है तो आपको इस चीज के visibility है कि क्या है और once एक circle चलना शुरू हो जाता है monthly basis पे तो चीजें बड़ी smooth हो जाती है शाहिद आज आपको odd लग रहा हो गया यह कैसे होगा लेकिन once आपका monthly settlement होना शुरू हो जाती है है जाता है झाल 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 इस इस झाल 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 इस झाल झाल इस यह इस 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 झाल झाल इस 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 कि इसका थोड़ा साब को बता दू या प्रोसेस बता दू अगर आपको याद हमने हाथ से एक साल पहले या कोई पहले एक लेटर तवाम डिसकोज जब हम अपना प्रोग्राम्स बनाएते प्रोग्राम्स बनाएते कि आपकी तरफ से इसके अलावा क्या होने चाहिए तो कुछ दिसकोज का खासर में पीबी आईवी का बहुत अच्छा उसके इंपूट है था जो हमने इसको अगें जैसे अब हो रहा है नया फिसकले स्टार्ट हो रहा है नया ट्रेनिंग बनेगा तो अगें प्रोग्राम्स क ते इस तो कि यह इस अब रहे हैं इस तौन यह अब यह जो और आख करेंगे यहां यह इस तवाम से ने कि दिमार किट अधा सब्सक्राइब करेंगे लेकिन प्रॉसिस टार्ट होने वाला है इसके आप सब लोगों को इंवाल्फ करेंगे यह तमाम की तमाम की तमाम जो काम अल्री चल रहे थे इसको कमर्सिल कोडें इंडोर्स कर दिया और हमें मेंडेट मिल गया कि हम इन कामों को जादी रहे इसके बारे में हम जिसके हुआ है कि दो एस्पेक्स इंस्टर के डिवलप्मेंट अलगे अब करते हैं अच्छा असिस्मेंट जो था इसका पहले नाम था अप्रबोस किया था वह से इस रखा था इस वाक्ति जो जाध करेंगा तो इसके अंदर आप देख नहीं किस तरह परफॉर्म कर रही है कहीं सारी कर धाये अट沒有 कोर्या तो हम खुद कर लेंगे अगर वोट समझते हैं कि उसके अमिट से बाहर है, अथर्टिक को आना चाहिए तो हम अथर्टिक को रिपोर्ट कर देंगे और इसके वेस्पे अथर्टिक की डारेक्शन में जो भी एक्षिन आएगा, हम वो ले लेंगे. अच्छा, उसके बाद से क्या होगा, इसमें वो दिया हुए कि क्या क्या फंक्शन होंगे, सबसे पहले तो ही है कि जो मार्कीट पार्टिमेंट का बहेंगे हैं, वो हम लोग चेक कर रहे होंगे, यह कि जिसमें मैं अगे बताया कि खहीं मार्कीट पावर अभी उस तो नहीं ह होता है कि आर्बिटराज के अपरटरिटीटीटीस को प्लाज करें होते हैं, तो हम भी अपने हमारे पास भी एक इंडेलिजेंस का विंग होगा, बिजिस इंडेलिजेंस के तो उस करते वे डेटा के उबर हम यह देखेंगे कि मार्कीट पावर कहीं से मालना हो, और इस इसे मैचूर हो, एड़ पर इस पेस और उसके अंदर जाद से जाद से जाद है, पहले अगर वन मेंक्वाल्ट से शुरू कर रहे हैं, तो मागे जाके अल्टिमेटली उसको थासोर न्जियूमर को भी इसके अंदर सामिल कर लें, इसके अंदर एक और है कि हम देखेंग अगें हम इस फंक्षन के तर यह काम भी कर रहे होंगे कि एसी के लौँ से कमेचल की नहीं है जो इसके दर से मार्की बजाहर रही है, तो अगर इस तरह की कोई चीज निकलती है, तो हम अगें क्या करेंगे, जो भी आपका कमेचल कोड कोर्य देजाइन के दर जो भी में एक बात की भी है तो जैसी वेबसाइट है के अंदर ही वह अपन रणिंग हो जाएगी आप सब लोग उसको एक्सिस हांसिल कर सकती है तो वेबसाइट के अंदर हमारे पास है कि जितनी भी इंफॉर्मिशन मार्केट से रेड़ेड है वह में स्टेकोलर को पहुंचान ही है जी जी जैसे एक खाल से नेप्रा का जो सिक्समंद के राइरन प्लान है उसके इंदर जो मिराठ की हम बात की ने स्टेंड है कि आपने मिराठ को स्टेंड करना है आप से डिपार्टमेंट को नहीं करेंगे बलके उससे रेलिवेंट जो भी आईटी टूल्स हैं वैपसाइट वो इसके इंदर कवर हो जाता है इंदर एक वे में तो यह है कि आपने जितने भी इंफॉर्मिशन देनी होती साहरा है वह सब को वाट्सप तो करेंगी निया ख रगता हुगा थाकि आप जो जो जैडा डिजस लेकर कर जो जो जाईज जाई है वो इसको ले सके इसके इसके टीला पूच को यह भी एक खाल्वांगे लोगा गई वार्टियोंगी और तो तावी अविन घृती ताहिएग वार्ट चाहिए तो मार्के अगा के बाद जो कमर्शिल कोड के मेंडेट दिया है इसने दो टाइप की रिपोर्टिंग कर नहीं है पहले रिपोर्ट उसके इसके बाद अगें यह जिसे कोई नहीं होगी पबिक रिपोर्ट में जो कॉंपिटेंचल हो फिर इसके इलावा यह तो रोडी हो गई यह इस पेशल परबस रिपोर्ट है या इनीड बेसिस के उपर वह क्या होगी कि जब भी कोई कंप्लेंड आती है फर इजैंपल हमने कोई नोट किया बताया कि कोई मार सब्सक्राइब करेंगे इसी तरह जो कमर्सल कोड के अंदर अमेंडमेंट करवाई होगी तो इसे पूरी प्रोसेडिंग दी जाएंगी कि कहां से महमला चुरू हुआ और कहां तक यह बात पहुंची और सब्सक्राइब कि हमारे पास जितना भी डेटा होगा मार्केट ऑप अगर बहतर समझेंगे तो वो इसको डेटा प्रोवाइट कर देंगे बिलाउट चारजिंग एनी फीज और अगें वो डिस अगें इस पे कॉन्फिदेंशन इंफ्रमिशन का एक इसमें क्लाउज है बसर यह है कि यह में तरफ से था कंट्रिबूशन अब इसमान खारिज को दावत दूँगा कि वहां कि आज अश्मान जी विदियों बिल्कुल नहीं है खत लिकिंगे में आपको डेटा देदेंगे विदिया कैज्मिक लेवल पे डिसिए मिकिंग लेवल पे इन्वेस्ट इन्वेस्ट लेवल पे विदियों इसका ब स्क्राइब भट्सकेश्ट अभी टेकर Hello? Hello? Thank you. Assalamu alaikum everyone. Today we are going to discuss the topic of enforcement. And today, let's discuss that enforcement market operator. And let's go back a little bit of a controversial topic. Market operator should not have enforcement rights. So I would want your comments on this. Why? No. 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 Okay. No. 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 iera me. No. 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 market को MO monitor कर रहा होगा अपने data की basis के उपर कि कहीं कोई issue तो नहीं है या कहीं कोई manipulation तो नहीं हो रही ये भी तो possibility है कि MO की assessment procedure से कोई market participant निकल जाए और किसी और market participant ये जर्फ करेगा कोई और market participant कि there is some way where there is manipulationing happening or there is some sort of abuse happening या उसकी कोई grievance हो किसी service provider के साथ in that case the market participant जिसको ये grievance है with all the supporting documents he will come to the market operator and submit a complaint इस complaint की basis के उपर जो अलेजिट market participant है जिस पर इल्जाम लगा हुआ है उसको एक notice issue किया जाएगा from the MO उस notice को या तो वो रिटन में जवाब दे दे या वो meeting में रिक्वेस्ट कर सकता है अपने arguments को प्रिजेंट करने के लिए after that meeting is conducted and that return response if applicable is received तो हमारे पास तीन options बेसिकली आजाएगी पर्री option ये है कि market operator को ये अंदाजा हो जाए कि जो इसका claim है जो इसका allegation है वो फेर नहीं है so he can drop that assessment दूसरी option ये है कि ये थाबित हो जाए कि जो allegation थी वो correct थी और तिसरी option ये है कि incomplete data की वज़ा से you cannot comprehend whether it was right or wrong so you need more data either from the alleged part or the one who has put the allegation on him so अगर इस case में जिस case में ये चीज़ प्रूव हो जाती है कि जो allegation लगाई गई थी XYZ market participant पे वो true थी तो market operator उसको एक show cause notice issue करेगा वो show cause notice के अंदर जो key elements होंगे वो यहां mentioned है सबसे पहले जो alleged breach है वो mention की जाएगी और time दिया जाएगा उसको जिस time के अंदर उसने उसको rectify करना है second जो remedial action उसके उपर impose होगा remedial action इससे पहले हमारे पास financial penalties थी जिनको अब हमने remedial action लिखती है because जो हमारा market participation agreement होगा उसके अंदर यह साही टर्म फिर participant to participant defined होगी right तीसरी option तीसरी जो main component that would be communicated with the alleged market participant is the time in which he has to respond to these allegations or this cause notice the fourth thing is the relevant evidence to market operator ने कठी की है अपनी assessment से या जो एक alleged party से उसने acquire की थी ताके जो alleged sorry जो जिसने allegation लगाई थी उस party से जो इसने information require की थी ताके the alleged participant may respond to it और fifth चीज उसका एक right है for representation in front of the market participant जिस तरह नेपरा के अंदर hearing होती है उनके पास right है किसी market participant के पास कि नेपरा के पास आजा सके तो हम hearing तो नहीं कर सकते लेकिन we can give them the right to represent themselves in front of us and clarify their stance ये जो baseline procedure है ये market participants पे अप्लाए होता है ये service providers पे अप्लाए होता है इसके बाद जो हम बात करेंगे that is specific to the market participants only क्योंकि service providers भी लाइसने प्रा के हम भी लाइसने प्रा के so there is only a little extent जहां तक हम उनको notify कर सकते हैं या कह सकते हैं कि आप ये बीज ना करें ये प्राद भी लाइसने सी है जिसका ये obligated role था जो उसने perform नहीं किया so after this we will be talking about market participants their defaults and the remedies अब इसको दो हिस्सों में segregate कर लेते हैं पहले हम defaults की बात कर लेंगे defaults कितने किसम की होते है अगर repercussions क्या होते है और दूसरे इस्ते में हम non-compliances discuss करेंगे अगर commercial code था क्लाउज है या उसका क्वी part है जिसका क्वी market participant उसके comply नहीं कर रहा तो उसके ओपर क्या penalties होगी सबसे पहले हम default की बात करते है चाहिए so events of default अगर आप देखें commercial code में तो 18 events of default defined है अगर आप देखें इवेंट्स of default को discuss नहीं करेंगे as a homework you guys have to study these default conditions and tomorrow we are going to discuss them लिकिन broadly अगर मैं केटेगराइज करूँ तो 4 या 5 main categories है जिनके अजर मैं इन सारे default conditions को describe कर सकता हूँ condition for example परला proof of activities जहां उसको एक instruction दीगी market operator की तरफ से एक time defined किया गया और उसने उसको comply नहीं किया दूसरा group of action क्या हो सकता है अगर हम इसे तोई discussion कर लेंगे default की क्या conditions हो सकती है payments exactly अगर उसने अपना security cover जमा करवाना था उसमें उसने delay कर दिया जमा करवानी थे उसने नहीं जमा करवाई it will be constituted as an event of default performance obligation हो सकती है इसके लावा अगर वो bankrupt हो जाए और एक administrator पॉइंट कर दिए back to its assets कि इसने इसके assets dissolve करके bankruptcy को complete करना है again वो market में participate नहीं कर पाएगा इसके लावा एक important condition जो आप in conditions में देखेंगे अगर it becomes unlawful for the market participant to comply with the commercial court can anyone explain इसका क्या मतलब है how can it become unlawful for a market participant to comply with the commercial court उस case में भी वो default बैरे नहीं हो for example for example एक court उसको stay देता है कि आप कोई production नहीं करना है आप किसी उसकाइशिटी नहीं दे सकते आप कोई energy नहीं दे सकते अब वो भी एक legal institution है जो state level के उपर है in that case वो अपनी commercial court की obligations तो पूरी नहीं कर सकेगा तो हमारे कागजाद के अगरे देफॉल्टेट अब देफॉल्ट का भी level है definitely अगर आपने कोई छोटी instruction फॉलो नहीं की तो आपके उपर बहुत ज़दा penalty नहीं डाली जा सकती किसी भी किसम की और आपका default का level कोई इस किसम का है जो बहुत high quantum में चला जाता है then you have to impose strict penalty और take a strict action against the alleged market participant उसके लिए हमारे पास फिर further क्या tools है ओके हम तीन काम कर सकते हैं सबसे पहले अगर कोई छोटा मोटा default है हम उसको दो दिन का time दे सकते जिसके अंदर उसको एक notice issue करेंगे और उसने दो दिन के अंदर-अंदर remedy करना होगा इस default को clear करना होगा and he will be cleared जी sir stay order में different condition है अगर हम party है और हमें भी instruction दी गई है कि इसको stay order मिल गया है आप से खिलाब कोई action नहीं लेंगी again अगर हम उस वक्त action लेते हैं तो फिर हम create a report में लेकिन अगर let's say कोई और case चल रहा है किसी और वज़ा से उसके उपर obligation लगी है कि वो energy of supply नहीं कर सकता कि जी को भी यह उसका plant बंद करना पड़ गया for some reason जिसमें हम party नहीं है तो वो हमारे काफ़ाद में default कर गया exactly yes अगर that is the case just stay के लिए हम dispute resolution वाले procedures यह जो procedures है यह dispute resolution से अलग है तो यह चीज़ एक इसमें जो fine point है very good आपने प्रेस कर दिया जो enforcement के जो भी processes अभी हम discuss करेंगे dispute resolution से अलग है dispute resolution में अगर आप चलेगे तो फिर आप वो procedure follow करेंगे अगर आप enforcement channel के अंदर तो फिर आप यह procedure follow करेंगे right अच्छा सबसे पहले चीज़ यह है कि default notice issue किया जा सकता है दो दिन में उसने default remedy करना है और इंटिमेट करना है मों को दूसी चीज़ यह security cover भी हमारे पास पड़ाओ है let's say default कि इसी नेचर का है जिसके financial implications है तो हम उसके security cover में से पैसे भी दोड़ कर सकते हैं और तीसरा case यह है कि हम उसको एक suspension order issue कर सकते हैं अब suspension order क्या है suspension order से participation है वो suspension order के साथ एक disconnection order भी दिया जा सकता है जिसकी एक copy नेचर पर एक copy relevant disco को जो के dno in this regard या tno को अगर उसकी transmission line तो directly connected है तो उनको भी बेजी जाएगी कि आप इसको disconnect कर दें उस disconnection order के ओपर time and date clearly specified होगी कि इस time and date को आपने इस market participant को system में से disconnect कर देना है physically वो disconnection हो गया और उसके साथ कोई भी cost incur होती है disconnection connection में after the issue is solved वो वही party pair करेगी जिसका system disconnect होगा है because of the default sir so LR के लिए ना बहुत सारे हमारे पर different parameters आजाते हैं इसको आप visualize करें कि एक IPP और एक DPC है बहुत simple हो जाएगा इसको समझने के लिए because उसमें फिर बहुत सारी different complications so LR के case में आजाती है उसको default को interpret भी हमने करना है उसको quantify भी हमने करना है so definitely so LR is very important for so many different consumers आप उसके लिए एक याप स्टेक थोड़ी से different रखेंगे रखेंगे अगर को इंट्रस्ट इंकर होता है on the top of it उसके default को बहुत डिले कर लिया तो उसके इवस जितने पैसे बनते हैं हम वह भी और अगर market operator को लगता है कि further financial market के उपर है या किसी और market participant के उपर है उस amount की जो इसे नहीं पेकिए इस तरह भी हमने सबने पैसे contribute किये में और उसकी amount सफर कर रही है तो उसकी further financial implications भी बनती है in this case the market operator में decide कि इसनी amount की financial penalty उसके उपर डालनी है penalty in a sense कि हम उसकी security cover से पैसे विदोल्ड कर रहे होंगी और इसके इलावा जब वो default remedy देता है तो समझें कि यार इसने क्यूंकि एक दफार डिया अब यह डिपेंडेबल नहीं रहा हम इसका security cover बढ़ाना चाहते हैं so again we can do that जब market okay yes great अब अगर आपको हमसे complaint है तो आप हमें किबली बैट के discuss करेंगे उसको किबली इसको discuss करके मसला सॉप्ट कर लेते हैं नहीं कर पाते हैं तो हम एक sole expert पर agree कर लेंगे कि यह आके बैट के हमारी arbitration करवा दे हमारे बीच में इस अगर नहीं करवा सकते हैं तो अगर कुछ लॉग के चलते हैं फिर उस सेंस में जाएंगे नेपरा के पास अल्टिमेटली चले जाएंगे नेपरा के सामने हेरिंग हो जाएगी लेकिन अधर देन रिस्ट्रिक्शन भी लगा सकता है जैसे इनर्जी मेकैनिजम में पार्टिसिपेशन है इस अमाउंट से जदा पार्टिसिपेटिएटिंग इस पूरे प्रोसेस के अंदर अगर विजन पीरिड जिसमें उसने डिफॉल्ट को रेक्टिफाइए नहीं कर पाता फॉर वटेवर रीजन अब हमने यह तो अगला लाइन ओफ एक्शन है वह सिस्पेंशन ओर में क्या होगा कि उसका जो मार्किट पार्टिसिपेशन अग्रीमेंट है वह सिस्पेंड हो जाएगा लेकिन ही विल बी ऑब्लिगेटेट तू परफॉर्म हिस ड्यूटिज अंडर दी सीटी बीसीम फ्रेमवर्क पतलब जो भी उसकी ऑब्लिगेशन है वह उसने पूरी करनी है रीजन बिंग कि अभी बी वह हमाएंसा रिजिस्टर्ड एस सिस्पेंड हुआ है इसके अलावा अगर वो स्टे ले लेता कोट से लैट से शिपेंशन और के ऊपर उस के अंधर भी जो भी टाइम स्टेक अंधर में वो एइनर्जी कंस्यूम कर रहा है या बैलंसिं में जा रहा है कि जो भी कर सकता है तो उस पूरे पीरिड के अंदर in that period of suspension जो उसने energy trade की होगी उसके charges भी वो pay करेगा it is not termination it is suspension which will come with certain conditions और एक उसकी highest या condition या high magnitude condition यह साथ ही हम disconnection order भी देदे that would be the last resort probably इसके बाद उसके पास two business days होंगी तो एक meeting request कर सकता है mo के साथ to clarify his stance 10 दिन के अंदर mo ने उसको meeting organize करके देनी है और जब तक meeting organized नहीं होती उसको suspend नहीं कर सकते है once he has requested for that meeting then we have 10 days we have to settle down that meeting उसके बाद हम उसके in effect आएगा उसका suspension order disconnection की disconnection का जो हमने उनको disconnection का जो sorry यह notice है या order है उनसे तो हम request ही करेंगे कि आप इस disconnect कर दें इसना हम authority को intimate करेंगे और एक copy हम उस market participant को भी भेजेंगे असल order तो उस market participant के लिए ना जो service provider है उसको तो हम सिर्फ बता रहे हैं कि आप इसको disconnect करने विद इन authority तू नेपरा अगर let's say उसको कोई इस चीज़ पर इस चीज़ पर इखतलाफ होता है वो नहीं करना चाता अब तो उसको कोई इखतलाफ उसका बनता नहीं है जो market related चीज़ें वो तो हम सेटल कर रहे हैं ना कि ग्रेट अब मैं इसको इसको explain सहीता नहीं कर सका कि order is for the market participant जो आपका service provider उसको notify किया जाएगा इसना नेपरा को notify किया जाएगा कि आपने ये काम करना है इसका disconnection हो गया उसके बाद in lieu of this suspension order हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं जिससे हम उसे कर सकते हैं हम उसको restrict कर सकते हैं from from registering new contents secondly हम उसकी payments withhold कर सकते हैं इसके लावा based on the type of default and the type of suspension अगर हम समझेंगे और restriction भी उस पे लगाई जाने चाहिए तो the market operator in their wisdom has the right to take that call उसके बाद जो suspension order होगा it will also be made public इसकी public announcement भी होगी और ये MO website के उपर available भी होगा ये अभी हमने discuss किया था कि जैसे ही एक market participants spend हो जाता है उसकी obligations खतम निए तो इसकी होगा तो उसकी obligations खतम हो जाएंगी इग्जैक्ली जो इसका current status होगा website update होगा अगर let's say suspension खतम हो गई है उसके साथ हमने हमें के बिले डिसाइड कर लिए कि तुम पर हम यह कर दी है लेकिन विदिन इस time lines या कर दो इन इस time lines हम आपका suspension order खतम कर रहें तो that will also be notified on the website स्वेंशन के दौरान based on the nature of the default हम उसके कुछ rights जो उसको under the MPA में ले हैं वो रिस्टेट कर देंगे let's say suspension जिसमें हम उसको रिस्टेट कर देते हैं कि ना BMC में पार्ट ले सकते हैं ना हम balancing of energy में पार्ट ले सकते हैं तो वह कुछ भी नहीं कर सकता काम जब वो करेगा लिमिटेशन में करेगा जो हमने डिफाइन की है एक जनरल लिमिटेशन कोड देता है एक framework सेट कर देता है उसमें rights and obligations clearly defined है लेकिन जब आप suspended हो गए हैं तो उन्हें curtail कर दिया गया है वो किस level पे curtail होती है that would be defined based on the default right और इसका definitely से कोई इनकोई impact आएगा okay इसके लावा जिस तरह भी हम discuss करें थे suspension or to withdraw भी हो सकता है market operator समझता है कि यह इसने जो भी default था उसको remedify कर दी है or to ensure the integrity of the market वो क्या काम कर सकता है he can establish a lower buying and selling limit for the market participant इसके लावा वो से जो payments का schedule है जो हमने monthly उनसे लेनी है उसको और stringent कर सकते हैं उसकी frequency और magnitude को change कर सकते हैं इसके लावा जो इसकी record keeping की requirements हैं वो भी हम increase कर सकते हैं let's just make report महीने बाद जमा करवानी है तो हम उसे कहें कि आप हर दो महीने के बाद हमें report करें ओके और जो final step है जो हमारे पास a top option है that is the termination order suspension order के साथ-साथ disconnection order हमेशा नहीं आएगा it depends case to case but termination order के साथ हमेशा disconnection order आएगा क्यूंकि अगर उससे पहले वो issue नहीं हुआवावा terminate जैसे इसने किसी market participant को कर दिया तो इसका evoke हो गया now he's not in the market right so he has to be disconnected from the system अच्छा तो नहीं के लिए definitely जो market participant है जिसके अगरीमेंट किया है let's say then वह वहली अभी जो हम सुभा भी डिसकूस कहते थे कि वह S.O.L.R. के बाद वापस जा सकता है in the case of default उससे तीन महिने का time ले सकता है या जो भी time agree होता है उसके बाद he'll find a new generator और a new market participant or a trader merchant whatever again अब जो time है suspension order का जिसके अंदर उसने वो default या इशू है इसको resolve करें that is 30 days sir कर तूब कर दो कर दो कर दाद हमारे पास security guarantee fund भी है हमारे पास का security cover भी है तो अगयन उसके बाद से लिटी ये तो इसके बाद हम litigation में और भी आगे जाएंगे हमने उससे करवानी है में further question हो सकता है से उसकी recovery इतनी जाद उससे करवानी है जो security guarantee fund से पूरी नहीं होती यह हमने वहां से initially उसको deduct कर लिया लेकिन ultimately तो हमारा fund काम हो गया उस fund को भी आप वो तो contribute नहीं करेगा उस fund के अंदर तो उसके लिए फिर litigation channels है जो over and above this process है यह हमारा indigenous process है यह हमारा internal process है तो suspension order का time 30 days है 30 days के अंदर अगर वह respond नहीं करता तो market operator उसको एक termination order issue करेगा termination order again उसके पास दो ले रोपिशान रिसीपोफिट he can request for a meeting वह speeding में आकर अपना stance clear कर अगर वह clear कर गया well and good अगर वह नहीं कर सकेगा तो again वह termination order को affect मिल जाएगा इसनलिशन तो वही साही चीज़ें है termination order challenge कर सकता है quotes उसके बाद फिर आप पूरे procedure के थुरू चलेंगे की आप भी आप यू आप आप you can you know go to the highest code शवर ये जी ईप घू है कि आप डिवर बहूंगे कि कि अब सध्रैट्रैसा ऐसे इसे है कि उस्पेंशी आया पज्मित है हम नहीं कि इसको देनी है तार्टैने को देनी है इसको हम सभाएट के यह नहीं का त NahG 네 टेदिशा सvo kirtिल करतें इतना ङुद को स्काथ हुदा को इस नॉट में कि आप टोटली उसको खत्म कर देंगे जिस कॉंट्रेक्ट की बात हो रही है ये कॉंट्राक्ट कॉंट्रैक्ट आप चलेंगे उसके दस अलग अलग बीपी सीज के साथ सब्सक्राइब करता है कि नेटर ऑफ कॉंट्रैक्ट किया है जो हम इस मार्किट में कॉंट्रैक्ट से यार बाइलेटरले नेटर ठीक है लेट से मिलेपाइब बहुत बड़ा प्लांट है मैंने 10 लों के साथ कनेक्शन कर दी अब आप इसको बीपीसी के पॉइंट ऑफ यू स सब्सक्राइब आप अगर इंफरिकली देखें तो वहां आप सोचेंगे वो डिसक्रेक्ट हो जाएगा सब्सक्राइब करेंगे इसका और किस किस के साथ कॉंट्रैक्ट है क्या वहां ये इशू आ रहे हैं इस नहीं आ रहे हैं सिर्फ इस के ओपर टर्मिनेशन और इसू करें इस क्वेश्चिन के अंदर बहुत सारे इफरेंट वरियेबल्स हैं विच विल बीवेंचुली कंसिडर्ड बट अगैं अब दूसरा जो हमने सेक्शन डिसक्स करना था याट वस रिगार्दिंग नॉन कंप्लाइंस खीक है नॉन कं कि पूरे कमर्शल कोड की भी हो सकती है किसी एक प्लॉस की भी हो सकती है किसी एक सेक्शन की भी हो सकती है किसी एक प्र की भी हो सकती है ठीक है तो जब हमारे पास यह इन्फरमेशन आती है कि there has been a non-compliance तो we would be evaluating कि उसका लेवल क्या है how severe it is, उसकी frequency क्या है, उसके उपर उसको एक letter लिख देना चाहिए, सिरफ intimate कर देना चाहिए, या उसके उपर कोई और remedial action भी लेना चाहिए, और अगर वो remedial action लेना चाहिए, तो वो क्या होगा, as per its signed market participant agreement, यह अब एक चार्ट है, this is the last thing, and it is the most interesting thing, इसमें चार लेवल्स आफ नॉन कम्प्लाइंस डिफाइन किये गए हैं, जो फर्स लेवल है, लेवल वन, उसमें यह हुआ, कि एक market participant ने, partially commercial court के किसी clause की violation की, उसके बाद वो खुद ही हमारे पास आगया, और उसने हमें intimate कर दिया, कि मेरे से यह non-compliance हुई है, इस वज़ा से हुई है, इतने टाइम में मैं इसको रेमिट कर दूँगा, इसको हम L1 कहेंगे, इसके ओपर हम उसको एक non-compliance letter issue करेंगे, और इसके पर his MPA एक बहुत minor सी penalty लगाएंगे, ठीक है, अच्छे यह numbers आप देख रहे हैंना, यह numbers जो हमारी slide में, इस slide में तोड़ा सा एक issue है, इसे ना consider करेंगे, यह updated commercial code में numbers नहीं हैं, right, this would be referred to the MPA, अब आप अपना market participation agreement देखेंगे, with regards to financial penalties, इन numbers को आप बिलकुल disregard कर दें, दूसरा level यह है, एक complete non-compliance होई, of a clause, right, और participant ने again, हमें खुद बता दी है, reasons भी बता दी है, timeline भी बता दी है, again, उसने कोगे complete non-compliance की है, of a clause, then what would happen, वो MPA अपना कीस होगा, और according इस पे, जो भी penalty है, वो लगेगी, financial या non-financial, और उसके बाद level 3 है, level 3 यह है, कि उसने non-compliance की, और हमें intimate नहीं किया, through the virtue of our own systems, or by whistleblowing, of any other market participant, हमारे knowledge में वो चीज आ गई, हमने उसको notify किया, कि आपने non-compliance की है, और उसने में रिस्पॉंस लिख दिया, कि yes, I acknowledge it, and I will rectify it in so and so time, and these were the reasons, उसने बताया भी नहीं, हमें पता भी लग गया, हमने उसको notify किया, उसको लिखा भी कि आपने non-compliance की है, और उसने हमें जवाब देना पसंद नहीं किया, that would be the final and fourth and fourth level of non-compliance, and that's it.